दोस्तों, आज आप सुनेंगे मिस्ट्री की क्वीन मानी जाने वाली Agatha Christie का बहुत ही मशहूर उपन्यास the murder on the Orient Express Hindi में। आज के वीडियो में आप सुनेंगे इसका दूसरा भाग। इसका पहला भाग सुनने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करें। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं कहानी। अध्याय छः। सबसे पहले मैं दो चार बातें मिस्टर मैक्वीन से करना चाहूँगा। शायद मुझे उनसे कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके, Poirot ने कहा। मौसिये Bouc रेलगाड़ी के गार्ड की तरफ़ मुड़े और उसे मैक्वीन को बुलाने का हुक्म दिया। गार्ड डिब्बे के बाहर चला गया। पासपोर्टों और टिकटों की एक गड्डी लिए कंडक्टर वापस आया। मौसी Bouc ने उससे वो सब सामान ले लिया। शुक्रिया मिशेल, अब तुम जाकर अपना काम करो। तुम्हारी गवाही हम बाद में ले लेंगे। ठीक है सर, इतना कहकर मिशेल डब्बे से बाहर चला गया। तभी रेलगाड़ी का गार्ड Hector MacQueen को लेकर लौट आया। Bouc ने गार्ड को आदेश दिया कि वो जाकर डाइनिंग कार को खाली कराए ताकि आगे की पूछताछ में आसानी हो। Hector MacQueen खड़ा सबके चेहरों पर छाई गंभीरता को देख रहा था। क्या कुछ हो गया है क्या? उसने सवाल किया। बिल्कुल, कुछ हो गया है। खुद को धक्के के लिए तैयार कर लीजिए। आपको नौकरी पर रखने वाले मौसिये रैचेट की मौत हो गई है, Poirot ने कहा। मैक्वीन के होंठ सीटी बजाने की मुद्रा में सिकुड़ गए। सिवाय इसके कि उसकी आँखों में थोड़ी और चमक आ गई, उसने सदमे या परेशानी की कोई निशानी ज़ाहिर नहीं की। तो आखिरकार उन्होंने उसको ढूंढ ही लिया, उसने कहा। इस बात से आपका क्या मतलब है, मिस्टर मैक्वीन? मैक्वीन थोड़ा हिचकिचाया। Poirot ने फिर से कहा, यानी आप ये मानकर चल रहे हैं कि मिस्टर रैचेट की हत्या की गई है? इस बार मैक्वीन ने हैरानी प्रकट करते हुए कहा, तो क्या नहीं की गई? सच पूछिए तो मुझे तो यही लगा था। आपका मतलब है कि वो बस सोते सोते यूँ ही टपक गया? अरे वो बुढ़ा इतना दमदार था, इतना दमदार था। इसके आगे उसे सूझा नहीं कि वो क्या बोले। Poirot ने हाथ के इशारे से उसे रोकते हुए कहा, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। आपका अंदाज़ा काफ़ी सही है। मिस्टर रैचेट की हत्या ही की गई है, चाकू मारकर। लेकिन मैं ये जानना चाहूँगा कि आपने इतने पक्के तौर पर यह क्यों कहा कि वो हत्या ही थी, महज मौत नहीं? मैक्वीन फिर से हिचकिचाया, फिर बोला, मुझे ये साफ साफ जानना है कि आप लोग असल में हैं कौन और आपका इस मामले से वास्ता क्या है? Poirot ने Bouc की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, ये इस रेल कंपनी के डायरेक्टर हैं और मैं एक जासूस हूँ। मेरा नाम Hercule Poirot है। मुझे इस केस की जाँच के लिए नियुक्त किया गया है और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप मरे हुए आदमी के बारे में जो कुछ भी जानते हो वो सब मुझे बताएँ। आप उनके रिश्तेदार तो नहीं थे?
जी नहीं, मैं उसका सेक्रेटरी हूँ, मेरा मतलब था। इस नौकरी पर आप कितने समय से हैं? साल भर से कुछ ज़्यादा हुआ होगा। ठीक है, जो भी आप जानते हैं मुझे बताइए। मैं मिस्टर रैचेट से करीब साल भर पहले मिला था, जब मैं फारस में था। आप वहाँ क्या कर रहे थे? मैं वहाँ न्यूयॉर्क से तेल के एक सौदे को परखने आया था। मेरे ख्याल से आप वो सारी डिटेल्स नहीं सुनना चाहेंगे। मेरे और मेरे मित्रों के साथ उस डील में अच्छा खासा धोखा हुआ था। मिस्टर रैचेट उसी होटल में थे। उसी समय उनका अपनी सेक्रेटरी से झगड़ा हुआ था। उन्होंने मेरे सामने नौकरी की पेशकश रखी और मैंने वो नौकरी ले ली। मैं उस समय खाली था और अच्छी तनख्वाह वाली बनी बनाई नौकरी पाने पर खुश था। फिर क्या हुआ? फिर हम लोग इधर उधर घूमते रहे। मिस्टर रैचेट दुनिया देखना चाहते थे। इसमें सबसे बड़ी रुकावट थी कि वो ज़्यादा भाषाएँ नहीं जानते थे। मैं सेक्रेटरी से ज़्यादा उनके हर कार्य का काम करता था। एक आसान सुखी ज़िंदगी थी। उनका पूरा नाम क्या था? Samuel Edward Ratchett. क्या वो अमेरिकन थे? जी हाँ। अमेरिका के किस हिस्से से आए थे? ये तो मुझे नहीं पता। असल में मिस्टर रैचेट कभी अपने बारे में या अमेरिका में अपनी ज़िंदगी के बारे में बात नहीं करते थे। आपके ख्याल में इसकी क्या वजह थी? ये तो मैं नहीं जानता। हो सकता है उन्होंने जहाँ से ज़िंदगी शुरू की हो, उस पर उन्हें कोई शर्मिंदगी रही हो। कुछ लोगों को ऐसा हो जाता है। क्या उनके कोई रिश्तेदार हैं? कभी किसी का ज़िक्र तो नहीं किया उन्होंने। आपने कोई तो अटकल लगाई होगी मिस्टर मैक्वीन। हाँ, लगाई तो थी। एक बात तो ये थी कि मुझे इस बात का यकीन नहीं है कि रैचेट उनका असली नाम था। मुझे ऐसा लगता था कि उन्होंने यकीनन किसी चीज़ या किसी आदमी से भाग निकलने के लिए अमेरिका को छोड़ा था और मेरे ख्याल से वो इस बात में सफल भी हो गए थे, कुछ हफ़्ते पहले तक। और कुछ हफ़्ते पहले क्या हुआ? उनको अचानक चिट्ठियाँ मिलने लगीं, धमकी भरी चिट्ठियाँ। आपने उन चिट्ठियों को देखा था? जी हाँ, मेरा तो काम ही था उनकी चिट्ठी पत्रियों को संभालना। सबसे पहली चिट्ठी आई थी आज से दो हफ़्ते पहले। क्या उन चिट्ठियों को नष्ट कर दिया गया था? सबको तो नहीं, मेरे ख्याल से मेरे पास एक दो अब भी मेरी फाइलों में पड़ी होंगी। एक का तो मुझे याद है कि रैचेट ने गुस्से में फाड़ दी थी। क्या मैं वो चिट्ठियाँ आपके लिए लेकर आऊँ? जी हाँ, ज़रूर। मैक्वीन डिब्बे से चला गया और कुछ मिनट बाद जब लौटा तो उसने कुछ गंदे अखबारी कागज़ के दो पन्ने Poirot के सामने रख दिए। पहला पत्र कुछ इस तरह से था, तुम्हारा ख्याल था तुम हमें झांसा देकर निकल जाओगे, क्यों? ऐसा बिल्कुल मत सोचना, जान की कीमत पर भी नहीं। हम तुम्हें पकड़ने निकले हैं रैचेट, और हम तुम्हें पकड़ कर ही रहेंगे। नीचे कोई साइन नहीं था। Poirot ने दूसरा पत्र उठाया। उसमें लिखा था, हम तुम्हें मजा चखाएँगे रैचेट, जल्दी ही किसी समय। हम तुम्हें पकड़ कर रहेंगे, समझे? Poirot ने चिट्ठियाँ नीचे रख दी। फिर मुस्कुराते हुए बोला, इन चिट्ठियों को दो या उससे ज़्यादा आदमियों ने लिखा है। हर आदमी ने बारी बारी शब्दों के अक्षर लिखे हैं। इसके अलावा अक्षरों को छपाई की तरह से लिखा गया है। इससे लिखावट को पहचानना मुश्किल हो जाता है। क्या आपको पता है मिस्टर मैक्वीन कि मिस्टर रैचेट ने मुझसे मदद मांगी थी?
आपसे? हैरानी से मैक्वीन ने कहा। उसके हैरान लहजे से Poirot को पक्के तौर पर यकीन हो गया कि उसे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। सिर हिलाते हुए उसने कहा, हाँ, मुझसे। उनको डर था अपनी जान का। अब ये बताओ कि जब उनको पहली चिट्ठी मिली थी तब उन्होंने क्या किया था? ये तो कहना थोड़ा मुश्किल है। उन्होंने अपने उसी खामोश तरीके से उसे किनारे कर दिया था। लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ऐसा महसूस हुआ था कि उनकी खामोशी के नीचे कुछ डर छिपा हुआ था। Poirot ने अगला सवाल किया, मिस्टर मैक्वीन, क्या आप मुझे एक बात बताएँगे? पूरी ईमानदारी से, कि अपने मालिक के बारे में आपके अपने मन में ठीक ठीक क्या ख्याल थे? क्या आप उनको पसंद करते थे? जवाब देने से पहले हेक्टर ने दो पल सोचा, फिर बोला, नहीं, मैं उन्हें पसंद नहीं करता था। क्यों? ये तो मैं सही सही नहीं बता सकता। वैसे तो वो काफ़ी खुशमिजाज थे, लेकिन सच्चाई यही है मिस्टर Poirot कि मैं उन्हें नापसंद करता था और मुझे उनके ऊपर ज़रा भी यकीन नहीं था। पक्के तौर पर मेरा यही मानना है कि वो एक बेरहम और ख़तरनाक आदमी थे। हालाँकि मैं ये नहीं जानता कि मैं ऐसा किस वजह से महसूस करता था। धन्यवाद मिस्टर मैक्वीन। एक और सवाल, आपने मिस्टर रैचेट को आखिरी बार ज़िंदा कब देखा था? पिछली रात करीब दस बजे होंगे। मैं उनके कूपे में गया था क्योंकि वे मुझे कुछ लिखवाना चाहते थे। किस बारे में? कुछ टाइलों और चीनी मिट्टी के कुछ दुर्लभ बर्तनों के बारे में जो उन्होंने फारस में खरीदे थे। जो सामान डिलीवरी में उनको मिला था वो उन्होंने नहीं खरीदा था। इस मामले में कुछ समय से एक लंबी परेशान करने वाली चिट्ठी पत्री होती रही है। और वही वो समय था जब आपने उनको आखिरी बार ज़िंदा देखा था? जी हाँ, मेरे ख्याल से। अच्छा, क्या आपको ये पता है कि मिस्टर रैचेट को आखिरी धमकी भरा पत्र कब मिला था? जी हाँ, जिस दिन हम कॉन्स्टेंटिनिया से चले उसी सुबह। ठीक है, एक आखिरी सवाल, क्या आपके अपने मालिक से अच्छे संबंध थे? ये सुनकर नौजवान की आँखें चमकने लगीं। जी हाँ, रैचेट और मेरे बीच एकदम अच्छे संबंध थे। क्या आप मुझे अपना पूरा नाम और अमेरिका का अपना पता बताएँगे? मैक्वीन ने नाम बताया, हेक्टर विलर्ड मैक्वीन, और साथ ही न्यूयॉर्क का एक पता। ठीक है, फ़िलहाल तो इतना ही है। आपकी बड़ी मेहरबानी होगी अगर आप कुछ देर तक इस बात को अपने तक ही सीमित रखें। लेकिन उनके निजी सेवक मास्टरमैन को तो बताना पड़ेगा, Poirot ने सूखे स्वर में कहा। उसे शायद अब तक पता चल गया होगा, और अगर ऐसा हो तो उसको भी अपनी ज़बान पर काबू रखने को कह दें। ठीक है सर। अमेरिकी नौजवान डिब्बे से चला गया। मौसी Bouc ने पूछा, क्या इस लड़के ने जो कहा तुम्हें उस पर यकीन है? Poirot ने जवाब दिया, देखने में तो ये ईमानदार और सीधा साफ लगता है। उसने अपने मालिक के लिए किसी झूठे लगाव का दिखावा नहीं किया। ये भी सच है कि मिस्टर रैचेट ने इसे ये नहीं बताया कि उन्होंने मेरी सेवाएँ लेने की कोशिश की थी और उसमें नाकाम रहे थे, लेकिन मेरे ख्याल से ये कोई संदेह करने लायक बात नहीं है। मेरे ख्याल से मिस्टर रैचेट ऐसे आदमी थे जो हर मुमकिन मौके पर खुद अपनी सलाह ही मानते थे।
Bouc ने खुशमिजाजी से कहा, तो इसका मतलब ये हुआ कि तुम इस जुर्म में कम से कम एक आदमी को तो बेगुनाह घोषित कर रहे हो। Poirot ने शिकायत भरी नज़रों से उनको घूरा और बोले, मैं तो आखिरी मिनट तक हर एक पर संदेह करता हूँ, तो भी मुझे मानना पड़ेगा कि मैं इस नौजवान को होश खोकर अपने शिकार पर बारह या चौदह बार चाकू मारते हुए नहीं देख पा रहा हूँ। ये उसके मनोविज्ञान से मेल नहीं खा रहा, रत्ती भर भी नहीं। मिस्टर Bouc ने सोचने वाले अंदाज में कहा, ऐसा कदम तो वही आदमी उठा सकता है जिसके अंदर पागलों जैसी नफरत भरी हो। या तो ये कोई लैटिन आदमी हो सकता है, या फिर जैसा कि हमारा गार्ड बार बार जिद कर रहा था, ये किसी औरत का काम है। अध्याय सात। डॉक्टर कॉन्स्टेंटाइन को साथ लिए Poirot अगले डिब्बे के उस कूपे में पहुंचे जिसमें कत्ल किया गया आदमी सफर कर रहा था। कंडक्टर ने आकर अपनी चाबी से उनके लिए दरवाज़ा खोल दिया। दोनों आदमी अंदर दाखिल हुए। Poirot ने डॉक्टर से पूछा, इस कूपे में कितना कुछ हटाया या खिसकाया गया है? किसी भी चीज़ को नहीं छुआ गया है। मैंने अपनी जांच करते समय लाश को ना खिसकाने की पूरी सावधानी बरती थी। ठीक है। Poirot ने चारों तरफ नजरें दौड़ाईं। सबसे पहली चीज जो उन्हें महसूस हुई वो थी कूपे के अंदर सख्त सर्दी। खिड़की जितनी हद तक नीचे सरकाकर खोली जा सकती थी खुली हुई थी और उसका पर्दा उठा हुआ था। Poirot ने ध्यान से खिड़की की जांच की, फिर कहा, आप सही कह रहे थे डॉक्टर, कोई भी इस खिड़की के रास्ते से बाहर नहीं गया है। संभव है खिड़की खुली छोड़ने के पीछे इरादा यही रहा हो, लेकिन अगर ऐसा था भी तो बर्फ ने हत्यारे का मकसद नाकाम कर दिया। फिर उन्होंने खिड़की की चौखट को सावधानी से जांचा। अपनी जेब से एक छोटी सी डिबिया निकालकर उस चौखट पर थोड़ा सा पाउडर छिड़का। फिर उन्होंने कहा, उंगलियों के कोई निशान नहीं है। इसका मतलब है कि उनको पहुंच दिया गया है। वैसे भी अगर निशान होते भी तो उनसे हमें बहुत कम पता चल पाता। वे या तो मिस्टर रैचेट के होते या उनके निजी सेवक या कंडक्टर के। आजकल के स्मार्ट अपराधी इस तरह की गलतियां नहीं करते और इसीलिए अब इस खिड़की को हाथ लगाने और इसे बंद करने में मेरे ख्याल से कोई हर्ज नहीं है। खिड़की को बंद करके Poirot ने अपना ध्यान लाश की तरफ किया। रैचेट पीठ के बल पड़ा हुआ था। उसके नाइट सूट की जैकेट पर जंग जैसे धब्बे पड़े थे। उसके बटन खुले हुए थे और वो पीछे को सरका दी गई थी। ये मैंने किया था घावों की हालत देखने के लिए, डॉक्टर ने कहा। Poirot ने लाश के ऊपर झुककर उसका मुआयना किया। फिर बोले, ये अच्छा दृश्य नहीं है। कोई यहाँ खड़े होकर उनको बार बार चाकू मारता रहा होगा। कुल कितने घाव हैं? मैंने तो बारह गिने थे। एक दो तो इतने हल्के हैं कि करीब खरोंचों जैसे हैं। दूसरी तरफ कम से कम तीन ऐसे हैं जो मौत का कारण हो सकते हैं। डॉक्टर के लहजे में कुछ ऐसा था जिसने Poirot का ध्यान खींचा। उन्होंने गौर से उसकी तरफ देखा। छोटे से कद का वो यूनानी डॉक्टर लाश को चकराए भाव से मुंह सिकोड़कर घूर रहा था। आपको कोई बात अजीब सी लग रही है डॉक्टर, क्यों? जो भी है खुलकर कहिए कि आपको क्या चीज़ परेशान कर रही है। जी सही कहा आपने, डॉक्टर ने कहा। यहाँ पर ये देखिए, इन दो घावों को, ये यहाँ और ये यहाँ।
ये गहरे हैं, हर चोट से अंदर खून की नसें कट गई होंगी और उसके बाद भी उनके किनारे फैले हुए नहीं हैं। उनसे उस तरीके से खून नहीं बहा है जैसा कि उम्मीद हो। और इससे क्या पता चलता है? Poirot ने पूछा। इसका ये मतलब होना चाहिए कि वो आदमी पहले ही मर चुका था, इन घावों के लगने से पहले। लेकिन ये थोड़ी बेतुकी बात है, इसीलिए मैं इसे कहने में हिचकिचा रहा था। Poirot ने सोचते हुए कहा, लगता तो ऐसा ही है। कोई और बात जो आपके दिमाग में आई हो? जी हाँ, एक और बात है। कहिए, आप यहाँ इस घाव को देख रहे हैं, दाईं बांह के नीचे, दाएँ कंधे के पास। ये लीजिए मेरी पेंसिल। क्या आप ऐसी चोट कर सकते हैं? Poirot ने अपना हाथ उठाया। फिर वे बोले, एग्जैक्टली, मैं समझ गया आप क्या कहना चाहते हैं। दाएँ हाथ से ये बेहद मुश्किल है, लगभग असंभव। देखा जाए तो हाथ को पलट कर वार करना होगा, लेकिन अगर चोट बाएँ हाथ से की जाए तो ऐसा हो सकता है। बिल्कुल ठीक मिस्टर Poirot, ये वार पक्के तौर पर बाएँ हाथ से किया गया है। तो इसका मतलब हत्यारा लेफ्टी है? नहीं, मेरे ख्याल से इसमें कुछ और पेच होना चाहिए। जैसा आप कहें मिस्टर Poirot, इनमें से कुछ दूसरे वार तो साफ साफ दाएँ हाथ से भी किए गए हैं। यानी यहाँ भी दो लोग, हम पलट कर फिर से दो लोगों पर आ गए हैं। अच्छा ये बताइए, क्या उस वक्त बत्ती जली हुई थी? ये कहना तो मुश्किल है। बात यह है कि उसे हर सुबह दस बजे कंडक्टर बंद कर देता है। ये बात तो हमें स्विच से पता चल जाएगी, Poirot ने कहा। उन्होंने ऊपर की लाइट का स्विच जांचा और बिस्तर के ऊपर की पल्लेदार छोटी बत्ती का भी। ऊपर की लाइट का स्विच ऑफ था और बिस्तर के ऊपर की लाइट का स्विच भी बंद था। Poirot ने कुछ सोचते हुए कहा, मैं इस पहले और दूसरे हत्यारे के बारे में एक कल्पना कर पा रहा हूँ। पहले हत्यारे ने अपने शिकार को चाकू मारा और बत्ती बंद करके डिब्बे के बाहर चला गया। दूसरा हत्यारा अंधेरे में अंदर आया। उसने ये नहीं देखा कि उसका काम पहले ही किया जा चुका था और उसने कम से कम दो बार एक मुर्दा शरीर में ही चाकू भोंक दिया। कहिए, कैसी रही? शानदार, ठिगने डॉक्टर ने उत्साह के साथ कहा। Poirot की आँखों में चमक आ गई। आप वाकई ऐसा सोचते हैं? अच्छा, मुझे तो ये कुछ बकवास जैसा लगा। तो फिर इसके अलावा और क्या जवाब हो सकता है? हैरान डॉक्टर ने पूछा। यही तो मैं भी अपने आप से पूछ रहा हूँ। हमारे सामने ये जो है, ये कोई इत्तफाक है या कुछ और? क्या कोई और असंगति भी है जो दो लोगों के जुड़े होने की तरफ इशारा करती हो? डॉक्टर ने कुछ सोचा, फिर बोला, हाँ, मेरे ख्याल से हो सकता है। इनमें से कुछ वार, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, कमजोरी की तरफ इशारा करते हैं, ताकत की कमी या इरादे की कमी। ये कम ताकत वाले तिरछे वार हैं, लेकिन ये जो यहाँ पर हैं और ख़ासतौर से ये वाला, इन वारों के लिए ज़बरदस्त ताकत की ज़रूरत थी। इन्होंने मांसपेशियों को छेद कर रख दिया है। तो आपकी राय में वे किसी आदमी ने किए थे?
बिल्कुल, यकीनन। आपको लगता है कि कोई औरत ऐसे वार नहीं कर सकती थी? Poirot ने पूछा। कर सकती है। कोई जवान, ताकतवर, तंदुरुस्त औरत ऐसे वार कर सकती है, खास तौर पर अगर उसके भीतर भावनाओं का ज्वार भी उमड़ रहा हो। लेकिन आम तौर पर मेरी राय में ये काफ़ी हद तक नामुमकिन है। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? जी हाँ, बिल्कुल समझ रहा हूँ। मामला अपने आप साफ होता जा रहा है। हत्यारा बहुत ताकत वाला आदमी था, वो कमज़ोर था, वो औरत थी, वो लेफ्टी था, वो सीधे हाथ से काम करने वाला था। अच्छा मजाक है ये। और इन सब के बीच ये शिकार, ये क्या करता है? क्या वो चीख मारता है? क्या वो हाथापाई करता है? क्या वो खुद को बचाने की कोशिश करता है? हमें कुछ नहीं पता। फिर उन्होंने अपना हाथ तकिए के नीचे सरकाया और वो ऑटोमेटिक पिस्तौल बाहर निकाली जो रैचेट ने पिछले दिन उनको दिखाई थी। ये देखिए, ये पूरी भरी हुई है। दोनों ने चारों तरफ नजरें दौड़ाईं। रैचेट के दिन में पहनने वाले कपड़े दीवार पर लगी खूंटियों से लटक रहे थे। हाथ मुंह धोने की चिलमची के ढक्कन से बनी छोटी सी मेज पर कई चीजें रखी हुई थीं। पानी के एक ग्लास में नकली दांत, एक और गिलास जो खाली था, मिनरल वाटर की एक बॉटल, एक बड़ी सी फ्लास्क और एक एशट्रे जिसमें सिगार का एक टोटा और कागज़ के कुछ जले हुए टुकड़े पड़े थे। साथ ही माचिस की दो जली हुई तीलियां। डॉक्टर ने खाली गिलास को उठाया और उसे सूंघा। फिर आहिस्ता से बोला, मारे गए आदमी की सुस्ती का जवाब तो ये रहा। क्या नशे की दवा? जी हाँ। फिर Poirot ने माचिस की दोनों तीलियों को उठाया और ध्यान से उनको देखा। फिर वो बोला, ये दोनों तीलियां दो अलग अलग किस्म की हैं। एक तीली दूसरे की अपेक्षा ज़्यादा चपटी है। ये उस किस्म की है जो आपको ट्रेन में मिलती है, कागज़ के पत्ते में। फिर Poirot ने रैचेट के कपड़ों को टटोला और उसकी जेब में से माचिस की एक डिबिया खींच निकाली। फिर उन्होंने दोनों को सावधानी से मैच करके देखा। गोल वाली तीली तो वो है जो मिस्टर रैचेट ने जलाई थी। आइए देखते हैं कि क्या उनके पास ये चपटी वाली भी थी। लेकिन और खोजबीन से किसी और माचिस का कुछ पता नहीं चला। Poirot की आंखें कूपे में चारों तरफ नाच रही थीं। हल्की सी एक आवाज़ के साथ वो अचानक झुके और उन्होंने फर्श से कुछ उठाया। ये सूती कपड़े का एक छोटा सा चौकोर टुकड़ा था, बहुत ही नफीस। ये देखकर डॉक्टर बोला, ओह, तो रेलगाड़ी का वो गार्ड सही कह रहा था, इस सबसे ज़रूर कोई औरत जुड़ी हुई है। Poirot ने नाक सिकोड़कर कहा, और बड़े इत्मीनान से वो अपना रुमाल पीछे छोड़ जाती है, ठीक वैसे ही जैसे किताबों में और फिल्मों में होता है। और हमारे लिए काम को और आसान करने के लिए रुमाल पर उसके नाम का पहला अक्षर भी है। डॉक्टर Poirot के व्यंग्य को समझा नहीं और खुश हो गया। वाह, किस्मत तो मेहरबान है हमारे ऊपर। Poirot ने एक बार फिर से नाक सिकोड़ी और दोबारा फर्श की तरफ झुक गया। इस बार उसकी हथेली पर एक पाइप साफ करने वाला रखा हुआ था। शायद ये मिस्टर रैचेट का होगा, डॉक्टर ने सुझाव दिया। लेकिन उनकी जेबों से कोई पाइप नहीं निकला और ना ही तंबाकू या तंबाकू की थैली। लेकिन फिर भी ये एक सुराग तो है, डॉक्टर ने कहा। जी हाँ, ज़रूर है। और एक बार फिर बड़े ही सुविधाजनक ढंग से गिराया गया। इस बार आप जरा ध्यान दीजिए कि ये एक मर्दाना सुराग है। इस मामले में सुरागों की कमी की शिकायत तो कोई कर ही नहीं सकता। यहाँ तो भर भर के सुराग छोड़े गए हैं। अच्छा जरा ये तो बताइए कि आपने हथियार का क्या किया? हथियार तो यहाँ था ही नहीं, उसे हत्यारा अपने साथ ले गया होगा, डॉक्टर ने कहा। तभी डॉक्टर को कुछ याद आया। उसने कहा, अरे मैंने इसकी जैकेट के बटन खोलकर उसे पीछे को पलट दिया था। उसकी जेबों में तो हमने देखा ही नहीं कि क्या है। फिर उसने जेबों में हाथ डाला और सामने सीने वाली जेब से एक सुनहरी जेब घड़ी निकाली। उसका ढक्कन बुरी तरह से पिचका हुआ था और घड़ी की सुइयां सवा एक बजा रही थीं। डॉक्टर और भी जोश में आ गया। अरे ये देखिए, इससे हमें जुर्म के समय का पता चल जाता है। ये भी मेरी गिनती से मेल खाता है। मैंने कहा था कि रात के बारह बजे से दो बजे के बीच हत्या हुई है। और ये देखिए, ये घड़ी समय दिखा रही है सवा एक, यानी यही था जुर्म का समय। हाँ, ऐसा संभव तो हो सकता है, Poirot ने बड़ी ही उदासीनता से कहा। डॉक्टर ने अजीब सी नजरों से Poirot को देखा। माफ कीजिएगा मिस्टर Poirot, लेकिन मैं आपको पूरी तरह से समझ नहीं पा रहा हूँ। आप क्या, मैं खुद ही अपने आप को समझ नहीं पा रहा हूँ। और तो और मैं और भी कुछ नहीं समझ पा रहा हूँ। और जैसा कि आप देख रहे हैं, इस बात से मुझे चिंता हो रही है, Poirot ने रूखे स्वर में कहा। फिर उन्होंने एक गहरी सांस छोड़ी और कागज के जले हुए टुकड़ों को परखने के लिए उस छोटी सी मेज पर झुक गए। फिर खुद से ही बुदबुदाए, इस समय जिस चीज़ की मुझे ज़रूरत है वो पुराने किस्म का औरतों के हैट रखने का एक डिब्बा है। डॉक्टर को कुछ समझ में नहीं आया कि वे इस ऊटपटांग बात का क्या मतलब निकालें। इससे पहले कि वे कुछ पूछ पाते, Poirot ने गलियारे में खुलने वाला दरवाज़ा खोला और कंडक्टर को आवाज़ लगाई। वो आदमी दौड़ता हुआ आया। इस डिब्बे में कितनी औरतें हैं? Poirot ने सवाल किया। कंडक्टर ने उंगलियों पर गिनती की। एक, दो, तीन, छह, छह हैं मौसिए। एक वो बूढ़ी अमेरिकन औरत, एक स्वीडिश औरत, एक वो युवा अंग्रेज औरत और काउंटेस आंद्रेनी और क्वीन ड्रैगोमिरोफ और उनकी नौकरानी। और उन सबके पास हैट रखने वाले डिब्बे हैं, क्यों? जी हाँ सर, हैं। तो ऐसा करो, स्वीडिश औरत और नौकरानी के हैट रखने वाले डिब्बे ला दो। उन्हीं दो से मुझे कुछ उम्मीद है। वो कारण पूछें तो कुछ भी कह देना कि चुंगी का नियम है या कुछ भी जो तुम्हारा मन करे। चिंता की कोई बात नहीं है मौसिए, वो दोनों ही अपने कूपे में नहीं हैं, इसलिए मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, फटाफट जाओ। कंडक्टर गया और जल्दी ही दोनों डिब्बे लेकर लौट आया। Poirot ने नौकरानी वाला डिब्बा खोला और फिर उसे परे फेंक दिया। फिर उसने स्वीडिश औरत का डिब्बा खोला और एक संतोष भरी आवाज़ अपने मुँह से निकाली। उसने हैट्स को सावधानी से निकाला तो तार की बनी जाली के गोल गोल कुबड़ नज़र आए। आहा, ये रहा वो जिसकी हमें ज़रूरत है। करीब पंद्रह साल पहले हैट रखने के डिब्बे ऐसे ही बनते थे। हैट को तार की जाली के इस कुबड़ पर रखकर हैट पिन को उसके आर पार खोस दिया जाता था। बोलते बोलते Poirot बड़ी होशियारी से डिब्बे के अंदर के दो कुबड़ निकाल रहे थे। फिर उन्होंने हैट के डिब्बे का सामान फिर से उसमें रख दिया और कंडक्टर से कहा कि दोनों डिब्बों को वापस वहीं रख दे जहाँ से उनको वो लाया था। जब एक बार फिर से दरवाज़ा बंद हो गया तो वो अपने साथी की तरफ़ मुड़े और बोले, आप मुझे देखिए डॉक्टर, मैं विशेषज्ञों की तरकीबों पर भरोसा करने वाला आदमी नहीं हूँ। मैं उंगलियों के निशान या सिगरेट की राख नहीं खोजता, मैं साइकोलॉजी खोजता हूँ। लेकिन इस केस में मैं थोड़ी सी वैज्ञानिक सहायता का भी स्वागत करूँगा। ये डिब्बा सुरागों से भरा हुआ है, लेकिन क्या मैं पक्के तौर पर कह सकता हूँ कि वो सुराग सचमुच वही हैं जो वो दिखाई दे रहे हैं? जैसे मैं आपको एक उदाहरण देकर समझाता हूँ। हमें एक औरत का रुमाल मिलता है। क्या किसी औरत ने उसे गिराया है या फिर किसी आदमी ने जुर्म करते समय खुद से कहा, मैं ये कोशिश करूँगा कि ये किसी औरत का किया गया जुर्म लगे। मैं अपने दुश्मन को बिना ज़रूरत कई बार चाकू भोंकूँगा, कुछ बार कमज़ोर और बेअसर ढंग से करते हुए, और फिर मैं ये रुमाल वहाँ गिरा दूँगा जहाँ कोई इसे देखे बिना नहीं रह पाएगा। ये एक संभावना है। फिर इसके बाद एक और भी संभावना हो सकती है। क्या वाकई किसी औरत ने जुर्म किया और जानबूझकर पाइप साफ करने वाला वहाँ गिरा दिया जिससे ये आदमी का किया जुर्म जान पड़े? या फिर क्या हमें गंभीरता से ये मानना होगा कि इसमें वाकई दो लोगों का सरोकार था, एक मर्द और एक औरत, और दोनों में से हरेक इतना लापरवाह था कि अपनी अपनी पहचान की कोई निशानी वहाँ गिराकर चला जाए? ये सब कुछ ज़्यादा ही संयोग जान पड़ता है, है कि नहीं? लेकिन इस सबसे हैट के बॉक्स का क्या ताल्लुक है? डॉक्टर को अब भी कुछ समझ नहीं आ रहा था। हाँ, मैं उसी पर आ रहा हूँ। जैसा कि मैंने कहा, ये सुराग, सवा एक बजे रुकी हुई घड़ी, रुमाल, पाइप साफ करने वाला, ये सब असली भी हो सकते हैं और नकली भी। इसके बारे में अभी मैं निश्चित तौर पर कुछ नहीं कह सकता, लेकिन यहाँ पर एक ऐसा सुराग है जिसके बारे में मुझे पूरा यकीन है कि वो नकली नहीं है। हालाँकि मैं एक बार फिर से कहूँगा कि मैं यहाँ भी गलत हो सकता हूँ।
मेरा इशारा है माचिस की इस चपटी तीली की तरफ। मुझे यकीन है कि माचिस की ये वाली तीली मिस्टर रैचेट ने नहीं बल्कि हत्यारे ने इस्तेमाल की थी। उसने इसे किसी ऐसे कागज़ को जलाने के लिए इस्तेमाल किया था जो किसी को अपराधी ठहरा दे। शायद कोई चिट्ठी। अगर वाकई ऐसा था तो उस चिट्ठी में कुछ ऐसा था, कोई ऐसी भूल, कोई ऐसी गलती जो हमला करने वाले की तरफ इशारा करने का कोई सुराग दे सकता था। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जो भी वो था उसे दोबारा से जिंदा कर पाऊं। इतना कहकर Poirot डिब्बे से बाहर गए और कुछ पल बाद एक छोटे से स्पिरिट स्टोव और हेयर कर्लर के साथ वापस लौटे। हेयर कर्लर की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने डॉक्टर से कहा, मैं इसे अपनी मूंछों के लिए इस्तेमाल करता हूँ। डॉक्टर उत्सुकता से उनको देखते रहे। Poirot ने तार से बने दोनों कुबड़ों को चपटा किया और बड़ी ही सावधानी से कागज़ के झुलसे हुए टुकड़े को उनमें से एक पर सरकाकर चढ़ाया। फिर उन्होंने दूसरी चपटी की हुई जाली उसके ऊपर रख दी और दोनों जालियों को चिमटी से पकड़ लिया। फिर कागज़ समेत दोनों जालियों को स्पिरिट लैंप की लौ के ऊपर ले गए। डॉक्टर इस सारी कारगुजारी को ध्यान से देख रहा था। धातु की बनी जाली चमकने लगी। अचानक उसने कागज़ के टुकड़े पर अक्षरों के हल्के हल्के चिन्ह देखे। धीरे धीरे शब्द पूरे बनने लगे। आग के शब्द। टुकड़ा बहुत ही छोटा था, सिर्फ तीन शब्द पूरे और चौथे का थोड़ा सा हिस्सा उनको नजर आया। ये शब्द थे, द करो नन्ही डेजी आर्मस्ट्रॉन्ग। Poirot की आंखें चमकने लगीं। उन्होंने चिमटी को सावधानी से एक तरफ रख दिया और बोले, अब मैं मरे हुए आदमी का असली नाम जान गया हूं और ये भी जान गया हूं कि उसे अमेरिका क्यों छोड़ना पड़ा। डॉक्टर का मुंह खुला रह गया। क्या नाम था उसका? उसका नाम था कसेटी। कसेटी? हाँ, कुछ कुछ याद तो आ रहा है। कुछ साल पहले की बात है शायद। ये अमेरिका में कोई केस हुआ था शायद, है ना? जी हाँ, ये अमेरिका का केस था। उस सब की चर्चा हम जल्दी ही करेंगे, लेकिन पहले ये पक्का कर लें कि जो कुछ यहाँ देखने को है वो सब हमने देख लिया है। तेजी से और माहिर हाथों से Poirot ने एक बार मरे हुए आदमी के कपड़ों की जेबें खंगाली, लेकिन वहां दिलचस्पी की कोई चीज़ उनको नहीं मिली। फिर उन्होंने उस दरवाजे का हत्था घुमाया जो अगले कूपे में ले जाता था, लेकिन उसकी चिटखनी दूसरी तरफ से लगी हुई थी। डॉक्टर कॉन्स्टेंटाइन ने कहा, एक बात समझ में नहीं आ रही। अगर हत्यारा खिड़की से निकलकर नहीं भागा और अगर ये बीच वाले दरवाजे की चिटखनी दूसरे कूपे की तरफ से लगी हुई थी और गलियारे में खुलने वाला दरवाज़ा भी अंदर से ना सिर्फ बंद था बल्कि उसमें कड़ी भी लगी थी, तो फिर हत्यारा कूपे से आखिर निकला कैसे? Poirot ने बड़े ही अजीब से स्वर में कहा, यही बात तो दर्शक भी कहते हैं जब जादूगर शो दिखाते हुए किसी आदमी के हाथ पैर बांधकर उसे अलमारी में बंद कर देता है और वो गायब हो जाता है। आपका मतलब क्या है?
मेरा मतलब ये है कि अगर हत्यारे का इरादा हमें ये यकीन दिलाने का था कि वो खिड़की से निकलकर भागा है तो कुदरती तौर पर वो ऐसा इंतज़ाम करेगा, ऐसा दिखाएगा कि बाकी दोनों रास्तों से निकलना असंभव था। उस अलमारी के गायब होने वाले आदमी की ही तरह ये भी बस बाजीगरी का एक करतब है। ये हमारा काम है कि हम पता लगाएँ कि ये करतब कैसे किया गया। Poirot ने बीच वाले दरवाजे की चिटखनी इस तरफ़ से भी लगा दी। फिर वो बोला, कहीं वो मिसेज हबर्ड के दिमाग में ये ख्याल ना आ जाए कि अपनी बेटी को लिखकर भेजने के लिए जुर्म का आँखों देखा ब्यौरा पाना चाहिए। फिर उन्होंने चारों तरफ़ एक बार फिर से देखा और बोले, अब यहाँ मेरे ख्याल से और कुछ करना बाकी नहीं है। चलिए मिस्टर बॉक के पास चलते हैं। अध्याय आठ। उन्होंने मौसीय बॉक को अपना आमलेट खत्म करते पाया। उन्होंने कहा, मैंने सोचा कि डाइनिंग कार में फ़ौरन दोपहर का खाना लगवा दिया जाए। बाद में वो सब साफ़ कर दिया जाएगा और मौसीय Poirot मुसाफिरों से अपनी जाँच पड़ताल अच्छी तरह से कर सकेंगे। इस बीच मैंने उनको ऑर्डर दिया है कि वो हम तीनों के लिए कुछ खाने को यहीं ले आएँ। बढ़िया विचार है, Poirot ने कहा। बाकी दोनों आदमियों में से किसी को भी भूख नहीं थी और खाना जल्दी ही खत्म कर लिया गया। लेकिन खाने के बाद जब तक वे कॉफ़ी की चुस्कियाँ नहीं लेने लगे, तब तक मौसीय बॉक ने वो बात नहीं छेड़ी जो उन सभी के दिमागों पर हावी थी। तो फिर क्या रहा? उन्होंने पूछा। मैंने मारे गए आदमी की शिनाख्त कर ली है। मुझे मालूम है कि उसके लिए अमेरिका छोड़ना ज़रूरी क्यों हो गया था। कौन था वो? बॉक ने पूछा। क्या आपको आर्मस्ट्रॉन्ग बच्ची के बारे में छपी वो खबर याद है? यही वो आदमी है जिसने नन्ही डेजी आर्मस्ट्रॉन्ग की हत्या की थी, कसेटी। हाँ हाँ मुझे याद आया। बड़ा ही दिल दहला देने वाला मामला था वो। हालाँकि मुझे पूरी बात ठीक से याद नहीं आ रही है, मौसीय बॉक ने कहा। Poirot ने बताना शुरू किया। कर्नल आर्मस्ट्रॉन्ग अंग्रेज़ थे, विक्टोरिया क्रॉस से सम्मानित। वे आधे अमेरिकन थे क्योंकि उनकी माँ वॉल स्ट्रीट के करोड़पति डब्ल्यू के वैन डर हॉल्ट की बेटी थी। कर्नल आर्मस्ट्रॉन्ग ने दुख भरी भूमिकाओं में उतरने वाली अपने ज़माने की सबसे मशहूर अभिनेत्री लिंडा आर्डन की बेटी से शादी की थी। वो अमेरिका में रहते थे और उनकी एक बच्ची थी जिसको वो बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। जब बच्ची तीन साल की हुई तो उसे किडनैप कर लिया गया और वापसी की कीमत के तौर पर एक बहुत ही बड़ी रकम मांगी गई। उसके बाद जो कुछ हुआ उसके डिटेल्ड ब्यौरों से मैं आपको थकाऊँगा नहीं। मैं वहाँ तब पहुँचा था जब दो लाख डॉलर की भारी भरकम रकम अदा करने के बाद बच्ची की लाश बरामद हुई थी, जो कम से कम दो हफ़्ते पहले ही मर चुकी थी। लोगों का गुस्सा आग की तरह भड़क उठा, लेकिन अभी और भी बुरा होना बाकी था। मिसेज आर्मस्ट्रॉन्ग एक और बच्चे को जन्म देने वाली थी। इतना बड़ा सदमा लगने के बाद उन्होंने समय से पहले एक मुर्दा बच्चे को जन्म दिया और खुद भी चल बसी। उनके टूटे दिल वाले पति ने खुद को गोली मार ली। हाँ हाँ कैसी ट्रेजेडी है, मुझे अब सब याद आ रहा है। एक और भी मौत हुई थी, अगर मैं सही सही याद कर पा रहा हूँ तो, मौसीय बॉक ने कहा। जी हाँ, सही कहा आपने।
वो बच्ची की बदनसीब मेड थी, शायद फ्रेंच थी या स्विस। पुलिस को यकीन था कि उसे अपराध की कोई जानकारी थी। उसने चीख चीख कर इनकार किया कि वो उस बारे में कुछ नहीं जानती, लेकिन पुलिस ने उस पर विश्वास नहीं किया। आखिरकार हताशा के दौरे में बेचारी लड़की ने एक खिड़की से छलांग लगा दी और मारी गई। बाद में ये साबित हुआ कि वो उस अपराध से किसी भी तरह नहीं जुड़ी हुई थी। इसके बारे में तो सोचकर भी कितना खराब लगता है, मिस्टर बॉक ने कहा। Poirot ने आगे बताया, करीब छह महीने बाद ये आदमी कसेटी उस गिरोह के बॉस के तौर पर गिरफ्तार किया गया जिन्होंने बच्ची का अपहरण किया था। इन्होंने इससे पहले भी इस तरह के तरीके अपनाए थे। अगर उन्हें ये लगता था कि पुलिस उनको खोज लेने के करीब है तो वो कैदी को मार देते थे, लाश को छिपा देते थे और अपराध के पता लगने से पहले जितना पैसा ऐंठ सकते ऐंठ लेते थे। अब मैं आपके सामने ये साफ कर दूंगा कि कसेटी ही असली आदमी था, लेकिन उस दौलत के सहारे जो उसने जमा कर रखी थी और उस छिपे हुए शिकंजे की बदौलत जिसमें उसने बहुत से लोगों को जकड़ रखा था, वो किसी तकनीकी गड़बड़ी के बल पर बरी हो गया। इसके बावजूद लोगों ने उसे खुद मिलकर फांसी दे दी होती अगर वो बड़ी ही चालाकी से उनको चकमा देकर भागना निकला होता। अब मेरे सामने सब कुछ साफ है कि क्या हुआ होगा। उसने अपना नाम बदला और अमेरिका से रफू चक्कर हो गया। तब से वो एक आराम तलब रईस के भेष में विदेश यात्राएं करता हुआ अपने लगाए हुए पैसे के ब्याज पर जी रहा था। उफ, कैसा जानवर था ये आदमी। मुझे जरा भी अफसोस नहीं कि वो मर चुका है, लेकिन तो भी ये क्या ज़रूरी था कि वो मेरी ही ट्रेन पर मारा जाए? और दूसरी जगह भी थी मरने के लिए, वहां मर जाता जाकर। मौसी बॉक ने उखड़े स्वर में कहा। Poirot हल्के से मुस्कुराए। फिर उन्होंने कहा, अब जो सवाल हमें खुद से पूछना चाहिए वो ये है कि क्या ये हत्या किसी दुश्मन गिरोह का काम है जिसे कसेटी ने कभी धोखा दिया था, या फिर ये निजी बदले की कार्रवाई है। फिर Poirot ने जले हुए कागज के टुकड़े पर लिखे उन थोड़े से शब्दों के बारे में बताया। अगर मेरा अंदाज़ा सही है तो चिट्ठी को हत्यारे ने जलाया, लेकिन क्यों? क्योंकि उसमें आर्मस्ट्रॉन्ग शब्द लिखा हुआ था जो रहस्य का सुराग है। क्या आर्मस्ट्रॉन्ग परिवार का कोई सदस्य जीवित है? बॉक ने पूछा। दुर्भाग्य से ये मैं नहीं जानता, लेकिन मुझे कुछ ऐसा याद आता है कि मैंने मिसेस आर्मस्ट्रॉन्ग की एक छोटी बहन के बारे में कहीं पढ़ा था। फिर Poirot ने अपने और डॉक्टर कॉन्स्टेंटाइन के संयुक्त नतीजों के बारे में बॉक को बताया। टूटी हुई घड़ी के जिक्र पर मौसिये बॉक का चेहरा खिल उठा। लगता है ये तो हमें अपराध के समय का काफी सही अंदाजा दे रही है। जी हाँ, ये कुछ ज्यादा ही सुविधाजनक है। उसके लहजे में कुछ ऐसा था जिसने बाकी दोनों को उत्सुकता से उनके चेहरे की तरफ देखने के लिए मजबूर कर दिया। आपने ये कहा था ना कि आपने खुद रैचेट को कंडक्टर से एक बजने में बीस मिनट पर बात करते सुना था? Poirot ने उन्हें बताया कि उस समय ठीक क्या क्या हुआ था। ये सुनकर मौसिये बॉक बोले, चलो इससे कम से कम ये तो साबित हो जाता है कि कसेटी या रैचेट जो भी वो था, वो यकीनन एक बजने में बीस मिनट पर तो जिंदा था।
सही सही कहें तो एक बजने में तेईस मिनट पर, यानी बारह बजकर सैंतीस मिनट पर मौसी रैचेट जिंदा थे। एक तथ्य तो ये हमें कम से कम पता है। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई और डाइनिंग कार वाला बंदा अंदर आया। उसने कहा, डाइनिंग कार अब खाली हो गई है सर। ठीक है, हम वहाँ चलते हैं। और तीनों उठकर डाइनिंग कार की तरफ चल दिए। और इसके बाद शुरू होता है इस कहानी का दूसरा भाग, जिसमें ट्रेन पर सवार सभी लोगों की गवाहियों का वर्णन है। भाग दो, अध्याय एक। डाइनिंग कार में सब कुछ तैयार था। Poirot और मौसिए Bouc एक मेज़ की तरफ बैठे, डॉक्टर बीच के गलियारे की दूसरी तरफ। मेज़ पर Poirot के सामने Istanbul कैले डिब्बे का नक्शा था, जिसमें सवारियों के नाम लाल इंक से दर्ज थे। सारे पासपोर्ट और टिकटों को एक तरफ ढेरी बनाकर रखा गया था। लिखने के लिए कागज़, पेन, कलम और पेंसिलें भी थीं। बढ़िया, अब हम अपनी जांच अदालत और बिना किसी तामझाम के शुरू कर सकते हैं। मेरे ख्याल से सबसे पहले हमें कंडक्टर की गवाही ले लेनी चाहिए। आप शायद इस आदमी के बारे में कुछ जानते होंगे मौसी Bouc. ये कैसा आदमी है? उसका कैरेक्टर कैसा है? क्या वो ऐसा आदमी है जिसकी बात पर आप भरोसा कर सकें? मौसी Bouc ने उत्तर दिया, मैं तो कहूँगा बिल्कुल पक्के तौर पर। उसका नाम पियरे मिशेल है और उसे इस कंपनी में काम करते हुए पंद्रह साल से ज़्यादा हो चुके हैं। वो फ्रेंच है, कैले के पास रहता है, बहुत ही इज्जतदार और ईमानदार। बस दिमागी तौर पर शायद उतना तेज़ नहीं है। ठीक है, तो आइए उससे मिलते हैं। पियरे मिशेल ने अपना आत्मविश्वास किसी कदर दोबारा हासिल तो कर लिया था, लेकिन अब भी वो काफ़ी घबराया हुआ था। उसने चिंता भरे स्वर में कहा, मुझे उम्मीद है कि मौसिए ये नहीं सोचेंगे कि मेरी तरफ से कोई लापरवाही हुई है। जो हुआ वो बहुत ही भयानक है, लेकिन उम्मीद है कि आप ऐसा नहीं सोच रहे होंगे कि इससे मेरे ऊपर किसी किस्म का दाग धब्बा लगता है। उस आदमी के डर को शांत करते हुए Poirot ने सवाल पूछने शुरू किए। पहले उन्होंने मिशेल का नाम, पता, नौकरी की मियाद और उस अरसे के बारे में जानकारी हासिल की जब से वो इस रूट पर तैनात था। ये सारे ब्यौरे वो पहले से ही जानते थे, लेकिन कायदे से पूछे जाने वाले इन सवालों ने उस आदमी को थोड़ा ढीला कर दिया। और अब हम कल रात की घटनाओं पर आते हैं। मिस्टर रैचेट कब सोने गए थे? जी, खाने के लगभग फ़ौरन बाद ही, दरअसल बेलग्रेड से हमारे चलने से पहले। इससे पिछली रात भी उन्होंने ऐसा ही किया था। उन्होंने मुझसे कहा था कि जब तक वो खाना खा रहे हों मैं उनका बिस्तर वगैरह ठीक कर दूं, और मैंने ऐसा ही किया था। क्या बाद में उस कूपे में कोई गया था? जी, उनका सेवक और वो जवान अमेरिकी आदमी जो उनका सेक्रेटरी है। उनके अलावा और कोई? जी नहीं, मेरी जानकारी में तो नहीं। और तुमने आखिरी बार उनको तभी देखा या सुना था? जी नहीं सर, आप शायद भूल रहे हैं। उन्होंने अपनी घंटी एक बजने में बीस मिनट के करीब पर बजाई थी, हमारे रुकने के कुछ ही देर बाद।
जरा विस्तार से बताओ कि उस समय क्या हुआ था। जी, मैंने जाकर उनका दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन उन्होंने अंदर से आवाज़ लगाकर कहा कि उनसे गलती हुई थी। कौन सी भाषा में कहा था, इंग्लिश में या फ्रेंच में? जी, फ्रेंच में। उन्होंने सही सही क्या शब्द बोले थे वो याद करके मुझे बताओ। जी, उन्होंने कहा था, कोई बात नहीं, फिक्र मत करो, मुझसे गलती हुई। बिल्कुल ठीक, यही मैंने भी सुना था। अच्छा, फिर तुमने क्या किया? तुम वहां से चले गए? जी सर। क्या तुम वापस अपनी सीट पर गए? जी नहीं, मैं एक और घंटी का जवाब देने गया था जो ठीक उसी समय बजी थी। ठीक है, अब मेरी बात सुनो मिशेल, मैं तुमसे एक बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल पूछ रहा हूँ। ठीक सवा बजे तुम कहाँ थे? जी, मैं वहाँ आखिर में अपनी छोटी सी सीट पर था, गलियारे की तरफ मुंह किए हुए। पक्का? जी हाँ, कम से कम। हाँ हाँ बोलो। जी, मैं बगल के डिब्बे में, जो एथेंस वाला डिब्बा है उसमें अपने साथी से बात करने गया था। हमने बर्फ़ के बारे में बात की थी। ये एक बजे के बाद किसी टाइम हुआ था, लेकिन ठीक ठीक कब वो मैं नहीं बता सकता। और तुम वहाँ से वापस कब आए थे? एक घंटी बजी थी सर, मुझे याद है मैंने आपको बताया था। वो जो अमेरिकन महिला हैं उन्होंने बजाई थी। दरअसल उन्होंने कई बार घंटी बजाई थी। हाँ, मुझे याद है। फिर उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद सर मैंने आपकी घंटी का जवाब दिया और आपके लिए मिनरल वाटर लेकर आया। फिर करीब आधे घंटे बाद मैंने एक और कूपे में बिस्तर ठीक किया, मिस्टर रैचेट के सेक्रेटरी का। जब तुम उनका बिस्तर ठीक करने गए तो उस वक्त क्या मिस्टर मैक्वीन अपने कूपे में अकेले थे? जी नहीं, पंद्रह नंबर वाले अंग्रेज कर्नल उनके साथ थे। वे दोनों बात कर रहे थे। जब कर्नल मिस्टर मैक्वीन को छोड़कर गए तो फिर उन्होंने क्या किया? वो वापस अपने कूपे में चले गए। पंद्रह नंबर कूपे, वो तो तुम्हारी सीट के काफ़ी पास है ना? जी सर, वो गलियारे के उस छोर से दूसरे नंबर का कूपे है। उनका बिस्तर पहले से ही बना हुआ था? जी सर, जब वो खाना खा रहे थे तभी मैंने उसे बना दिया था। ये सब किस समय की बात है? जी ठीक ठीक तो नहीं बता सकता, लेकिन दो बजे के बाद तो नहीं ही था। और उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद मैं सुबह तक अपनी सीट पर बैठा रहा। तुम दोबारा एथेंस वाले डिब्बे में नहीं गए? नहीं मौसिए। शायद तुम सो गए थे। मेरे ख्याल से तो मैं नहीं सोया था मौसिए। गाड़ी के खड़े रहने की वजह से मुझे झपकी नहीं आई, जैसा कि आमतौर पर होता है। क्या तुमने सवारियों में से किसी को गलियारे में आगे या पीछे की तरफ आते जाते देखा था? कंडक्टर सोचने लगा, फिर बोला, जी महिलाओं में से एक दूसरे सिरे पर टॉयलेट में गई थी मेरे ख्याल से। कौन सी महिला? ये तो मैं नहीं जानता मौसिए। वो गलियारे में दूर उस सिरे पर थीं और उनकी पीठ मेरी तरफ थी। उन्होंने लाल किमोनो पहना हुआ था जिस पर ड्रैगन बने थे। ठीक है, फिर उसके बाद क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ मौसिए, सुबह तक सब ठीक था। तुम्हें पक्का यकीन है?
जी हाँ, माफ़ी चाहता हूँ, आपने खुद अपना दरवाज़ा खोला था मौसिए, और एक पल के लिए बाहर देखा था। बहुत बढ़िया, Poirot ने कहा। मैं यही सोच रहा था कि तुम्हें वो बात याद होगी कि नहीं। मेरी नींद उस वक्त ऐसी आवाज़ से टूटी थी मानो मेरे दरवाजे पर कोई भारी चीज़ आ गिरी हो। क्या तुम्हें कोई अंदाज़ा है कि वो चीज़ क्या रही होगी? ऐसा तो कुछ भी नहीं था मौसिए, कुछ भी नहीं, मुझे पक्का यकीन है। तो फिर शायद मुझे कोई बुरा सपना आया होगा, Poirot ने कहा। तभी मौसीए Bouc ने टोका, हाँ, अगर वो कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जो तुम्हारे बगल के कूपे में रही हो जिसे तुमने सुना हो। Poirot ने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया। शायद वो कंडक्टर के सामने उसके बारे में बात नहीं करना चाहते थे। उन्होंने कहा, चलो एक और बात पर गौर करते हैं। मान लो कल रात हत्यारा गाड़ी पर सवार हुआ। ये तो पक्का है कि जुर्म करने के बाद वो गाड़ी से जा नहीं पाया होगा और ना ही वो गाड़ी पर कहीं छिपा रह सकता है, क्योंकि गाड़ी की तलाशी अच्छी तरह से ले ली गई है। कंडक्टर ने बीच में टोका, और फिर सर, कोई स्लीपर वाले डिब्बे में बिना मेरे देखे आ भी नहीं सकता। अच्छा, आखिरी स्टेशन कौन सा था? जी, विनकोव की। कितने बजे की बात है ये? जी, हमें वहाँ से ग्यारह अट्ठावन पर रवाना हो जाना चाहिए था, लेकिन मौसम की वजह से हम बीस मिनट की देरी से चल रहे थे। ये भी तो हो सकता है कि कोई रेलगाड़ी के आम हिस्से से वहाँ आया हो। जी नहीं मौसीए, ऐसा नहीं हो सकता। रात के खाने के बाद आम डिब्बों और स्लीपरों के बीच वाला दरवाज़ा बंद कर दिया जाता है। अच्छा ये बताओ मिशेल, क्या तुम विनकोव की स्टेशन पर खुद गाड़ी से नीचे उतरे थे? जी हाँ मौसीए, मैं हमेशा की तरह प्लेटफॉर्म पर उतरकर डिब्बे पर चढ़ने वाली सीढ़ी के बगल में खड़ा हो गया था। दूसरे कंडक्टरों ने भी ऐसा ही किया था। आगे वाले दरवाजे के बारे में क्या क्या किया गया है? वो जो डाइनिंग कार के पास है? जी, वो हमेशा अंदर से बंद रहता है, लेकिन अभी तो वो बंद नहीं है। कंडक्टर एक बार के लिए हैरान नजर आया, फिर उसका चेहरा खिल गया। तब तो ज़रूर सवारियों में से किसी ने बर्फ को देखने के लिए उसे खोला होगा। इसके बाद Poirot एक दो मिनट तक सोचते हुए मेज़ को उंगलियों से थपथपाते रहे। कंडक्टर ने डरे हुए अंदाज में कहा, आप मुझे तो दोषी नहीं समझ रहे सर? Poirot ने उसके ऊपर एक दया भरी नज़र डाली और मुस्कुराकर बोले, तुम एक बुरे इत्तफाक का शिकार हो गए हो भाई। अरे हाँ, एक और बात याद आई। तुमने कहा था कि जब तुम मिस्टर रैचेट के दरवाजे को खटखटा रहे थे तो एक और घंटी बजी थी। दरअसल मैंने भी उस घंटी को सुना था। वो किसकी थी? जी, वो क्वीन ड्रैगोमिरॉफ की थी। वो चाहती थी कि मैं उनकी सेविका को बुला लाऊं। और तुमने ऐसा किया? जी हाँ सर। Poirot अपने सामने रखे नक्शे को परखते हुए सोचते रहे। फिर उन्होंने अपना सिर झुकाया और बोले, फिलहाल के लिए बस इतना ही, और ज़्यादा परेशान मत होना।
मुझे नहीं लगता कि तुमने अपने फ़र्ज़ में कोई कमी की है। संतुष्ट होकर पियरे मिशेल डिब्बे से चला गया। अध्याय दो। अगला नंबर था मिस्टर मैक्वीन का। उसे बुलावा भेजते ही वो फ़ौरन हाजिर हो गया। हाँ तो कहिए जनाब, कैसा चल रहा है सब कुछ? उसने आते ही पूछा। कोई खास बुरा नहीं, हमारी आखिरी बातचीत के बाद मुझे कुछ पता चला है, मिस्टर रैचेट का असली परिचय। Hector MacQueen दिलचस्पी से आगे को झुका और बोला अच्छा बताइए। जैसा कि आपको शक था मिस्टर मैक्वीन, रैचेट एक नकली नाम था। असल में वो आदमी कसेटी था, वो आदमी जो किडनैपिंग का धंधा करता था और उसी में नन्ही डेजी आर्मस्ट्रॉन्ग का वो मशहूर केस भी शामिल था। मैक्वीन के चेहरे पर पूरी तरह से चकित होने के भाव नज़र आए। फिर उसका चेहरा गुस्से से काला सा पड़ गया। उसने उत्तेजित स्वर में कहा, वो कमीना कुत्ता! आपको इस बारे में जरा भी अंदाज़ा नहीं था मिस्टर मैक्वीन? जी नहीं, अगर मुझे पता होता तो उसके सेक्रेटरी का काम लेने से पहले मैंने अपना हाथ काट कर फेंक दिया होता। आपने इस बात को कुछ ज़्यादा ही गहराई से महसूस कर लिया है शायद। ऐसा क्यों मिस्टर मैक्वीन? Poirot ने सवाल किया। ऐसा करने की मेरे पास खास वजह है। उस केस में मेरे पिता सरकारी वकील थे मिस्टर Poirot. मैंने मिसेस आर्मस्ट्रॉन्ग को कई बार देखा था। वो बहुत ही प्यारी औरत थी, इतनी सज्जन और टूटे दिल वाली। वो कमीना रैचेट या कसेटी जो भी था, वो यकीनन इस तरह की सजा के काबिल था। मुझे खुशी है उसके ऐसे अंत पर। ऐसा आदमी ज़िंदा रहने के लायक नहीं होता। अच्छा, क्या मैं ये पूछ सकता हूँ कि आपने इस बात को भांपा कैसे? मेरा मतलब है उस कमीने कसेटी की असलियत को, उसके कूपे में मिले एक पत्र के टुकड़े से। लेकिन ये तो निश्चय ही उस आदमी की लापरवाही थी, मैक्वीन ने कहा। Poirot ने उसे गहरी नज़रों से देखा और बोले, ये तो इस बात पर निर्भर करता है कि आप देख किस तरफ़ से रहे हैं। मैक्वीन को ये टिप्पणी बहुत ही चकरा देने वाली लगी। वो इस तरह Poirot को एकटक देखने लगा मानो उसके दिल की थाह ले रहा हो। Poirot ने कहा, मेरे सामने जो काम है वो ये है कि ट्रेन पर सवार हर मुसाफिर की हरकतों का पक्का पता लगाऊँ। इसका बुरा मानने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझे? ये सिर्फ़ नियम कायदों का मामला है। ठीक है, तो फिर आप अपना काम कीजिए और मुझे भी मौका दीजिए कि मैं अपने आप को निर्दोष साबित कर सकूँ। बढ़िया, Poirot ने कहा। अब मैं आपसे कुछ सवाल पूछता हूँ। आपके कूपे का नंबर पूछने की तो मुझे कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि मैं एक रात आपके साथ उसमें रह चुका हूँ। वो सेकंड क्लास का कूपे नंबर छः और सात हैं और मेरे चले आने के बाद आप ही उसमें रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल ठीक। और अब मिस्टर मैक्वीन, मैं ये चाहता हूँ कि आप ये बताएँ कि कल रात डाइनिंग कार से जाने के बाद आप कहाँ कहाँ गए थे। ये तो बहुत ही आसान है। मैं वापस अपने कूपे में गया, कुछ देर पढ़ता रहा।
बेलग्रेड में प्लेटफॉर्म पर उतरा। फिर मैंने देखा कि सर्दी बहुत ज़्यादा है, इसलिए डिब्बे के अंदर वापस चला आया। कुछ देर तक उस अंग्रेज़ लड़की से बात की जो मेरे बगल वाले कूपे में है। फिर वो जो अंग्रेज़ है, कर्नल आर्बथनॉट, उससे मेरी गपशप शुरू हो गई। और जहाँ तक मुझे याद है कि जब हम बातें कर रहे थे तो मेरे ख्याल से आप हमारे पास से गुजरे भी थे। फिर मैं अंदर मिस्टर रैचेट के पास चला गया और कुछ पत्रों के बारे में जो वो लिखवाना चाहते थे उनके बताए ब्यौरे लिखने लगा। फिर मैंने उनको गुड नाइट बोला और वहाँ से आ गया। कर्नल आर्बथनॉट तब भी गलियारे में खड़े हुए थे। उनका कूपे रात के लिए तैयार किया जा चुका था, इसलिए मैंने उन्हें कहा कि वो मेरे कूपे में चले आएं। मैंने पीने के लिए कुछ मंगवाया और हम जमकर बैठ गए। हमने बहुत सारी बातों पर चर्चा की, दुनिया की, राजनीति की, हिंदुस्तान की, सरकार की और हमारी आर्थिक परेशानियों की। आमतौर पर मैं भी अंग्रेज़ों से बहुत घुलता मिलता नहीं हूँ, वे लोग थोड़े अकड़ू टाइप के होते हैं, लेकिन ये आदमी मुझे अच्छा लगा। क्या आपको याद है कि जब वो आपके पास से गए उस टाइम क्या समय हुआ था? काफ़ी देर हो गई थी, मेरे ख्याल से दो बजने वाले होंगे। क्या आपने उस वक्त गौर किया था कि गाड़ी रुक चुकी थी? हाँ बिल्कुल, बल्कि हमें इस बात पर हैरानी भी हुई थी। बाहर देखा तो बर्फ का बड़ा सा अंबार नजर आया, लेकिन उस टाइम हमें ये नहीं लगा कि ये गंभीर मसला था। अच्छा, कर्नल के जाने के बाद क्या हुआ? वो अपने कूपे की तरफ चले गए और मैंने कंडक्टर को अपना बिस्तर ठीक करने के लिए बुलाया। जब वो बिस्तर तैयार कर रहा था उस दौरान आप कहाँ थे? गलियारे में दरवाजे के बाहर खड़े होकर सिगरेट पी रहा था। फिर उसके बाद? फिर मैं सोने चला गया और सुबह तक सोता रहा। शाम के समय क्या आप किसी टाइम गाड़ी से बाहर भी आए थे? मैंने और कर्नल ने सोचा था कि हम लोग विनकोवकी पर टांगें सीधी करने के लिए थोड़ी देर बाहर जाएंगे, लेकिन सर्दी बहुत ज़्यादा थी और बर्फ़ का तूफान भी चल रहा था, इसलिए हम जल्दी ही लपक कर वापस चले आए। आप कौन से दरवाजे से गाड़ी से बाहर गए थे? हमारे कूपे के सबसे नज़दीक वाले से। वो जो डाइनिंग कार के बगल में है? जी हाँ। क्या आपको याद है कि उसकी चिटखनी लगी हुई थी या नहीं? मैक्वीन सोचने लगा, फिर बोला, हाँ, अब मुझे याद सा आ रहा है कि शायद लगी थी, कम से कम एक किस्म का फट्टा जो हत्थे के ऊपर से लग जाता था। क्या आप उसी चीज़ के बारे में पूछ रहे हैं? जी हाँ, मैं उसी चीज़ के बारे में पूछ रहा हूँ। गाड़ी में वापस आते समय क्या आपने उस फट्टे को फिर से लगाया था? मेरे ख्याल से तो नहीं लगाया था। मैं आखिर में अंदर आया था, मुझे याद नहीं आता कि मैंने उसे लगाया हो। लेकिन क्या ये बात महत्वपूर्ण है? हो सकती है। अब ये बताइए कि जब आप और कर्नल बैठे हुए बात कर रहे थे तो गलियारे में खुलने वाला आपके कूपे का दरवाज़ा खुला था? जी हाँ। क्या आप मुझे ये बता सकते हैं कि रेल के विनकोवकी से चलने के बाद और रात में आप दोनों के अलग होने तक उस गलियारे से कोई गुजरा था?
मैकवीन कुछ देर सोचता रहा, फिर कुछ याद करते हुए बोला, मेरे ख्याल से कंडक्टर एक बार निकला था, डाइनिंग कार की तरफ से आते हुए, और एक औरत दूसरी तरफ से गुजरी थी, डाइनिंग कार की तरफ जाते हुए। कौन सी औरत? ये तो मैं नहीं बता सकता, दरअसल मैंने गौर ही नहीं किया था। बात यह है कि मैं कर्नल के साथ बहस में उलझा हुआ था। मुझे बस इतना याद है कि दरवाजे के आगे से कोई लाल सी चीज़ गुजरी थी। मैंने ध्यान से देखा नहीं और वैसे भी उसका चेहरा तो मैं देख भी नहीं पाता। जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरे कूपे का मुंह गाड़ी के डाइनिंग कार वाले सिरे की तरफ है, इसलिए उस दिशा में जा रही किसी औरत की पीठ मेरी तरफ होती जब वो मेरे दरवाजे के आगे से गुजरती। Poirot ने सिर हिलाया और बोला, क्या आपने उसे लौटते भी देखा था? जी नहीं, लौटते हुए तो मैंने नहीं देखा, लेकिन अगर वो गई थी तो वापस तो आई ही होगी। एक और सवाल, क्या आप पाइप पीते हैं मिस्टर मैकक्वीन? जी नहीं सर। ठीक है, मेरे ख्याल से आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अब मैं मिस्टर रैचेट के सेवक से बात करना चाहता हूँ। अच्छा ये बताइए कि क्या आप और वो दोनों हमेशा दूसरे दर्जे में सफ़र करते थे? जी, वो करता था। मैं आमतौर पर पहले दर्जे में जाता था, अगर संभव हो तो मिस्टर रैचेट के ठीक बगल वाले कूपे में। तब वो ज़्यादातर सामान मेरे कूपे में ही रखवा दिया करते थे, ताकि जब वो चाहें तो सामान और मुझ तक उनकी बराबर पहुंच रहे। लेकिन इस बार पहले दर्जे के सभी कूपे पहले से ही बुक थे, सिवाय उसके जो मिस्टर रैचेट ने लिया था। ठीक है मिस्टर मैकक्वीन, अब आप जा सकते हैं, शुक्रिया। अध्याय तीन। मैकक्वीन के जाने के बाद फीके भावहीन चेहरे वाला वो अंग्रेज़ आया जिस पर पिछले रोज़ Poirot का ध्यान जा चुका था। वो अंदर आकर अदब से इंतज़ार करने लगा। Poirot ने उसे इशारे से बैठने के लिए कहा और पूछा, जहां तक मैं समझता हूं तुम मिस्टर रैचेट के निजी सेवक हो। जी हाँ सर। तुम्हारा नाम? एडवर्ड हेनरी मास्टरमैन, उनतालीस साल। घर का पता? इक्कीस फायर स्ट्रीट, क्लार्कनवेल। तुमने ये तो सुन ही लिया होगा कि तुम्हारे मालिक की हत्या हो गई है। जी हाँ, बहुत ही चौंकाने वाली घटना है। आखिरी बार तुमने अपने मालिक को कब देखा था? जी, कल रात नौ बजे के करीब, या हो सकता है इसके कुछ देर बाद। अपने शब्दों में हमें बताओ कि ठीक ठीक क्या हुआ था। जी, हमेशा की तरह मैं मिस्टर रैचेट के पास गया और जो वो चाहते थे वो सब काम किए। तुम्हारा काम एग्जैक्टली क्या क्या होता था? जी, उनके कपड़ों की तह लगाना या उनको टांग देना, उनके नकली दांतों को पानी में भिगोकर रख देना और ये देखना कि रात में उनको जिस चीज़ की ज़रूरत हो वो वहाँ मौजूद रहे। क्या कल रात उनका रंग ढंग कुल मिलाकर हमेशा जैसा ही था?
जी, मेरे ख्याल से वो कुछ परेशान से थे। किस तरह से परेशान? किसी चिट्ठी को लेकर जो वो पढ़ रहे थे। उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या उस चिट्ठी को मैंने उनके कूपे में रखा है? तो मैंने कहा कि नहीं, मैंने तो ऐसा नहीं किया। लेकिन वो मेरे ऊपर गुस्सा हो गए और मेरे हर काम में गलतियाँ निकालने लगे। क्या ये अनोखी बात थी या वो अक्सर ऐसा करते थे? जी, वो तो बड़े ही जल्दी आपा खो बैठते थे। क्या तुम्हारे मालिक ने कभी नींद की कोई दवा ली थी? जी हाँ, जब वो ट्रेन में सफ़र करते थे तो हमेशा लेते थे। उनका कहना था कि अगर वो दवा ना लें तो उन्हें नींद नहीं आती। क्या तुम्हें पता है कि वो कौन सी दवा लिया करते थे? ये तो मैं नहीं बता सकता साहब। उस बोतल पर कोई नाम नहीं था, बस इतना ही लिखा था, सोते वक्त लेने वाली नींद की दवाई। क्या कल रात उन्होंने दवा ली थी? जी सर, मैंने उसे गिलास में डालकर मेज़ पर तैयार करके रख दिया था। तुमने उन्हें उसे पीते हुए नहीं देखा था? जी नहीं। अच्छा, फिर क्या हुआ? मैंने उनसे पूछा कि उनको और कुछ तो नहीं चाहिए था और सुबह मैं कितने बजे उनके पास आऊँ, तो उन्होंने कहा कि जब तक वो खुद ना बुलवाएं उनके आराम में कोई खलल ना डाला जाए। क्या ये भी एक आम बात थी? जी हाँ, वो अक्सर ऐसा ही करते थे। जब वो जागकर उठने को तैयार होते तो कंडक्टर की घंटी बजाकर उसे मुझे बुलवाते थे। उनको जल्दी उठने की आदत थी या देर से? ये तो उनके मूड पर निर्भर होता था सर। कभी कभी तो वो नाश्ते के टाइम उठ जाते थे और कभी कभी लंच तक भी नहीं उठते थे। और इसीलिए जब सुबह काफ़ी हो गई और तुम्हारे लिए उनका बुलावा नहीं आया तो तुम्हें फ़िक्र नहीं हुई? जी हाँ, इसीलिए। क्या तुम जानते हो कि तुम्हारे मालिक के कोई दुश्मन भी थे? जी हाँ। कैसे जानते थे? मैंने उनको कुछ चिट्ठियों के बारे में मिस्टर मैक्वीन से बात करते सुना था। क्या तुम्हें अपने मालिक से कोई लगाव था मास्टरमैन? मास्टरमैन का चेहरा पहले से भी ज़्यादा भावहीन हो गया। ये कहना तो ज़रा मुश्किल है जनाब, वो एक उदार मालिक थे। मैं तुमसे उदार नहीं पूछ रहा, मैं पूछ रहा हूँ कि क्या तुम उनको पसंद करते थे या नहीं? मैं इस बात को इस तरह से कह सकता हूँ जनाब कि मुझे अमेरिकियों से ज़्यादा लगाव नहीं है। क्या तुम कभी अमेरिका में रहे हो? जी नहीं। क्या तुमने कभी अखबारों में आर्मस्ट्रॉन्ग अपहरण केस के बारे में कुछ पढ़ा है? सेवक के चेहरे पर हल्की सी लाली आ गई। जी हाँ, पढ़ा था। छोटी सी बच्ची थी ना जनाब, बड़ा ही भयानक केस था। क्या तुम ये बात जानते थे कि उस केस में तुम्हारे मालिक का सबसे बड़ा हाथ था? नहीं जनाब, बिल्कुल भी नहीं। मेरे लिए इस बात पर यकीन करना मुश्किल है। इस बार सेवक की आवाज़ में पहली बार थोड़ी सी गर्मी और भावना थी। Poirot ने अगला सवाल किया, अपने मालिक से छुट्टी लेकर आने के बाद रात को तुमने क्या किया? जी, मैंने मिस्टर मैक्वीन से कहा कि मालिक उनको बुला रहे थे। फिर मैं अपने कूपे में चला गया और पढ़ता रहा। तुम्हारा कूपे कौन सा है? जी, सेकंड क्लास में आखिरी वाला, डाइनिंग कार के बगल वाला।
और तुम्हारे पास बर्थ कौन सी थी? नीचे वाली जनाब, यानी नंबर चार, Poirot ने नक्शे को देखते हुए कहा। जी हाँ सर। क्या वहाँ पर कोई और भी है तुम्हारे साथ? जी हाँ, एक बड़ा सा इटालियन आदमी है। क्या वो इंग्लिश बोलता है? जी हाँ, ऐसा कह सकते हैं कि वो एक अजीब ही किस्म की अंग्रेज़ी बोलता है। वो मेरे ख्याल से अमेरिका में रहा है, शायद शिकागो में। क्या तुम्हारे और उसके बीच काफ़ी बातचीत होती है? जी नहीं, मुझे पढ़ना ज़्यादा पसंद है। अच्छा ये बताओ कि तुम क्या पढ़ रहे थे? जी, फ़िलहाल तो मैं प्रेम का बंदी नाम की किताब पढ़ रहा हूँ, जिसे मिसेज एराबेला रिचर्डसन ने लिखा है। क्या ये कहानी अच्छी है? मुझे तो बहुत दिलचस्प लग रही है। खैर, तुम अपने कूपे में लौट आए और प्रेम का बंदी पढ़ते रहे। कितने बजे तक? जी, करीब साढ़े दस तक। वो इटालियन आदमी सोना चाहता था, इसलिए कंडक्टर आया और उसने बिस्तर लगा दिए। और फिर तुम बिस्तर पर लेटकर सो गए? जी नहीं, मैं बिस्तर पर तो लेटा था, लेकिन मुझे नींद नहीं आई। क्यों? मेरे दांत में दर्द था जनाब। तो क्या उसके लिए तुमने कुछ किया? जी, मैंने थोड़ा सा लौंग का तेल लगाया, जिससे दर्द में थोड़ी सी राहत मिली, लेकिन फिर भी मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैंने सिर के ऊपर लगी बत्ती जला दी और पढ़ना जारी रखा ताकि मेरा ध्यान दर्द से हट जाए। और तुम बिल्कुल नहीं सोए, क्यों? जी, सुबह के करीब चार बजे होंगे जब मेरी आँख लगी। और तुम्हारा वो साथी, वो इटालियन बंदा, वो तो बस खर्राटे लेता रहा। रात के दौरान वो कूपे से बाहर नहीं निकला था? जी नहीं सर। और तुम निकले थे? जी नहीं सर। रात के दौरान तुम्हें कुछ सुनाई दिया था? मेरे ख्याल से तो नहीं। मेरा मतलब है कोई गैर मामूली आवाज़ तो नहीं सुनाई दी। ट्रेन रुकी हुई खड़ी थी, चारों तरफ खामोशी छाई हुई थी। क्या तुम्हारे मालिक और मिस्टर मैकवीन में कोई मनमुटाव या झगड़ा था? अरे नहीं साहब, मिस्टर मैकवीन तो बड़े अच्छे सज्जन आदमी हैं। मिस्टर रैचेट के यहाँ नौकरी करने से पहले तुम कहाँ काम करते थे? जी सर, हेनरी टॉमलिंसन के यहाँ, London के ग्रोवनर स्क्वायर में। वहाँ से काम क्यों छोड़ा तुमने? वो ईस्ट अफ्रीका जा रहे थे और उनको मेरी सेवा की और ज़रूरत नहीं थी। लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि अगर आप उनसे पता करेंगे तो वे मेरे बारे में अच्छा ही कहेंगे। मैं उनके साथ कई साल तक रहा था। और मिस्टर रैचेट के साथ कब से हो? नौ महीने से कुछ ऊपर हुए होंगे जनाब। शुक्रिया मास्टर मैन। अच्छा एक बात बताओ, क्या तुम पाइप पीते हो? नहीं सर, मैं सिर्फ सिगरेट पीता हूँ। शुक्रिया, इतना काफ़ी है, अब तुम जा सकते हो। सेवक एक पल के लिए हिचका और बोला, माफ़ कीजिएगा सर, लेकिन वो जो बुज़ुर्ग अमेरिकन औरत है वो बहुत ही बेचैन और उत्तेजित है। वो कह रही है कि वो हत्यारे के बारे में सब कुछ जानती है, वो आपे से बाहर हो रही है।
तब तो पहले उसी से मिलना ठीक होगा, Poirot ने कहा। तो क्या मैं उसे बता दूं जनाब? वो काफ़ी देर से ये मांग कर रही है कि किसी बड़े अधिकारी से उसकी बात कराई जाए। कंडक्टर बड़ी मुश्किल से उसे शांत करने की कोशिश करता रहा है। Poirot ने एक ठंडी सांस ली और कहा, अब उसे हमारे पास भेज दो भाई, अब हम उसी की कहानी सुनेंगे। अध्याय चार। मिसेस हबर्ड डाइनिंग कार में ऐसी उत्तेजित अवस्था में हाँफते हुए पहुंची कि उनके मुंह से शब्द मुश्किल से ही निकल पा रहे थे। मुझे बस इतना बताओ कि यहाँ अधिकारी कौन है। मेरे पास बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, बहुत ही महत्वपूर्ण, सचमुच, और मैं जल्दी से किसी अधिकारी को वो बता देना चाहती हूँ। पहले आप मेहरबानी करके बैठ जाइए और फिर हमें सारी बात बताइए, Poirot ने कहा। मिसेस हबर्ड उनके सामने वाली सीट पर धम से बैठ गई। देखिए, मुझे आपको जो बताना है वो ये है कि कल रात गाड़ी में एक हत्या हुई है और हत्यारा ठीक वहीं पर था, मेरे कूपे में। ये बात आप पक्के तौर पर कह सकती हैं मैम? और नहीं तो क्या, निश्चय ही पक्का यकीन है मुझे। जरा सोचो तो, मुझे पता है मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। मैं आपको वो सब बताऊंगी जो मुझे बताना है। मैं बिस्तर पर लेटकर सो गई थी और अचानक मेरी नींद खुल गई। सब कुछ अंधेरे में था और मुझे अच्छी तरह से समझ आ गया कि मेरे कूपे में उस वक्त कोई आदमी था। मैं इतना डर गई थी कि चिल्ला भी नहीं पा रही थी। मैं वहीं लेटे लेटे सोचती रही, हे भगवान, अब तो मैं मारी जाऊंगी, अब तो मैं मारी जाऊंगी। मैं आपको बता नहीं सकती उस वक्त मुझे कैसा महसूस हो रहा था। मैंने सोचा, ये निगोड़ी, ये मुई रेलगाड़ियां और ये सारे उपद्रव जिनके बारे में मैंने कभी पढ़ा था। और फिर मैंने सोचा, चाहे जो भी हो जाए, उसे मेरे गहने तो नहीं ही मिलेंगे, क्योंकि मैंने उनको जुराब में रखकर अपने तकिए के नीचे छुपा दिया था। इसीलिए मुझे अपने गहनों की तो चिंता नहीं थी, लेकिन मुझे अपनी जान की तो चिंता थी। अगर वो मुझे मार जाए तो तो फिर मैं क्या करूंगी? इसलिए मैं आंखें बंद किए बस लेटी रही और सोचती रही कि अब मुझे क्या करना चाहिए। और फिर मैंने सोचा, कितने शुक्र की बात है कि मेरी बेटी नहीं जानती कि मैं कैसी मुसीबत में फंसी हूँ। और फिर पता नहीं कैसे मुझे थोड़ा सा होश आया और मैंने अपने हाथों से टटोला और कंडक्टर के लिए घंटी बजा दी। मैं उसे दबाती रही, दबाती रही और फिर कुछ नहीं हुआ। तो उस टाइम मुझे लगा, हाय, मेरा दिल धड़कना बंद हो जाएगा, हे भगवान। मैंने अपने आप से कहा, शायद उन्होंने रेलगाड़ी में हर किसी को मार डाला है इस आदमी ने। अब मैं क्या करूं, अब मैं कहाँ जाऊं? मैंने फिर से उस घंटी को दबाया और मुझे कितनी राहत मिली जब मैंने गलियारे में कदमों की आहट सुनी और फिर मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं जोर से चिल्लाई, अंदर आ जाओ, और मैंने उसी टाइम लाइट भी जला दी। और आप यकीन करेंगे कि वहां पर तो कोई भी नहीं था।
अच्छा, उसके बाद क्या हुआ मैम? अरे होना क्या था, मैंने उस आदमी को बताया कि क्या क्या हुआ था और उसने मेरी बात पर यकीन ही नहीं किया। उल्टा मुझसे ये कहने लगा कि शायद मैंने सपने में वो सब देखा होगा। मैंने उससे सीट के नीचे झांक कर दिखवाया, हालांकि वो ये कह रहा था कि वहां इतनी जगह ही नहीं है कि कोई आदमी दबदबा कर घुस सके। इसका साफ मतलब था कि वो आदमी निकल भागा था, लेकिन वहां पर कोई आदमी था जरूर। और जिस तरह से उस मुए कंडक्टर ने मुझे पुचकारने और शांत करने की कोशिश की, उससे तो मेरा पारा और भी चढ़ गया। मैं उन लोगों में से नहीं हूं जो मन ही मन फालतू बातें गढ़ते रहते हैं। समझे मिस्टर, आपका नाम क्या है? जी मेरा नाम Poirot है और ये मिस्टर Bouc हैं, रेल कंपनी के एक डायरेक्टर, और ये हैं डॉक्टर कॉन्स्टेंटाइन। आप सबसे मिलकर बहुत खुशी हुई। अब मैं ये दिखावा नहीं करूंगी कि मैं उतनी होशियार थी जितनी मैं हो सकती थी। पता नहीं कैसे मेरे दिमाग में ये बात आई कि ये बगल के कूपे वाला आदमी था, ये बेचारा जो मारा गया है। मैंने कंडक्टर को कहा कि उस दरवाजे को चेक करे जो दोनों कूपों के बीच में है, और मुझे ऐसा ख्याल था कि उसकी चिटखनी नहीं लगी थी। मैंने उसको कहा कि वो फौरन दरवाज़ा बंद करके चिटखनी लगा दे, और जब वो चला गया तो मैंने और भी पक्का इंतजाम करने के लिए खड़े होकर उसके सामने एक सूटकेस अड़ा दिया। ये वाकया कितने बजे का है मिसेस हबर्ड? ये तो मैं आपको नहीं बता सकती। मैं इतनी परेशान थी कि मैंने घड़ी पर नजर ही नहीं डाली। और अब आपकी नज़र में मामला क्या है? अरे सीधी सी बात है मेरे हिसाब से, मेरे कूपे में जो आदमी था वो ही हत्यारा था, और कौन हो सकता था वो भला? और आपको लगता है कि वो वापस बगल वाले कूपे में चला गया? मुझे क्या पता वो कहाँ गया, मैंने तो आंखें कस के बंद की हुई थी। हो सकता है वो दरवाजे से बाहर गलियारे में चला गया हो। अब ये मैं कैसे बताऊं, मैंने बोला ना मेरी आंखें तो कस के बंद थीं। मैं इतनी डरी हुई थी, अगर मेरी बेटी को पता होता। एक मिनट मैम, कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने जो आवाज़ सुनी वो बगल में यानी मारे गए आदमी के कूपे में किसी के चलने फिरने की आवाज़ थी? नहीं मिस्टर Poirot, ऐसा नहीं था। मैंने आपको बोला ना कि वो आदमी ठीक वहीं था, मेरे कूपे में, मेरे साथ, और मेरे पास इसका सबूत भी है। बड़ी ही विजयी मुद्रा में उन्होंने एक बड़ा सा झोला सामने खींचा और हाथ डालकर उसके भीतर टटोलना शुरू किया। एक एक करके उन्होंने दो बड़े साफ रुमाल, सींग के फ्रेम वाला एक चश्मा, एस्प्रिन की बोतल, ग्लाउबर के चूर्ण का एक पैकेट, चटक हरी मीठी गोलियों की प्लास्टिक की नली, चाबियों का छल्ला, एक कैंची, अमेरिकन एक्सप्रेस की चेकबुक, बेहद मामूली नज़र आने वाले एक बच्चे की फ़ोटो, कुछ चिट्ठियां, नकली रुद्राक्ष की पांच लड़ियों वाली माला और एक छोटी सी धातु की चीज़ जो एक बटन थी, इन सबको बाहर निकाला।
देख रहे हैं आप इस बटन को? ये मेरा बटन नहीं है, मेरे किसी कपड़े से नहीं निकला है। ये मुझे सुबह उठने पर अपने कूपे में मिला। जैसे ही उन्होंने वो बटन मेज पर रखा, मौसी बॉक आगे को झुके और हैरत भरी आवाज में बोले, ये बटन तो कंडक्टरों की वर्दी का है। Poirot ने बड़े ही इत्मीनान से कहा, इसकी एक बिल्कुल कुदरती वजह हो सकती है। हो सकता है मैम कि ये बटन कंडक्टर की वर्दी से उस वक्त गिर गया हो जब वो आपके कूपे की तलाशी ले रहा था या कल रात आपका बिस्तर ठीक कर रहा था। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि आप सब लोगों को हुआ क्या है। लगता है आप लोग ऐतराज करने के अलावा और कुछ करते ही नहीं। अब सुनिए जरा, कल रात सोने से पहले मैं एक पत्रिका पढ़ रही थी। बत्ती बुझाने से पहले मैंने उस पत्रिका को एक छोटे से बॉक्स पर रखा जो खिड़की के पास फर्श पर रखा था। इतनी बात समझ में आई आपको? Poirot ने मिसेस हबर्ड को आश्वस्त किया कि वो उनकी बात समझ गए थे। ठीक है। फिर कंडक्टर ने दरवाजे के पास की सीट के नीचे झांका और फिर उसने अंदर आकर मेरे और बगल के कूपे के बीच वाला दरवाजा चिटखनी लगाकर बंद किया, लेकिन वो खिड़की के पास नहीं गया। और आज सुबह ये बटन उस पत्रिका के ठीक ऊपर रखा हुआ था। अब इस बात पर आप क्या कहेंगे, बताइए जरा। मैं इसे सबूत कहूंगा मैम, Poirot ने कहा। दरअसल क्या है ना कि अगर कोई मेरी बात पर यकीन ना करे तो मैं मधुमक्खी की तरह से पगला जाती हूँ, अपनी सफाई देते हुए मिसेस हबर्ड ने कहा। Poirot ने उनको बहलाने वाले स्वर में कहा, आपने हमें बहुत ही दिलचस्प और बड़ा ही कीमती सबूत दिया है। अब क्या मैं आपसे कुछ सवाल पूछ सकता हूँ? हाँ हाँ, पूछिए, शौक से पूछिए। अगर आप इस आदमी मिस्टर रैचेट से इतना घबराई हुई थीं तो आपने अपने और उनके कूपे के बीच का दरवाज़ा अपनी तरफ से चिटखनी लगाकर बंद क्यों नहीं किया? अरे किया था। अच्छा, क्या वाकई आपने किया था? दरअसल हुआ ये कि मैंने उस स्वीडिश औरत को ये पूछा था कि क्या दरवाजे में चिटखनी लगी है, और उसने देखकर बताया कि हाँ लगी है। तो आपने खुद ये बात क्यों नहीं देखी? क्योंकि मैं बिस्तर पर थी और मेरा झोला दरवाजे के हैंडल के ऊपर लटका हुआ था। जब आपने उससे ये बात कही थी उस वक्त क्या टाइम हुआ था? जरा मुझे सोचने दीजिए। हाँ, ये बात साढ़े दस या पौने ग्यारह के आसपास हुई होगी। वो मुझसे ये पूछने आई थी कि मेरे पास एस्प्रिन तो नहीं थी, और मैंने उसको बताया कि वो उसे कहाँ मिलेगी, और उसने खुद ही मेरे बैग से ले ली थी। और आप बिस्तर में लेटी हुई थी। जी हाँ। अचानक मिसेस हबर्ड हंस पड़ी। पता है, वो बेचारी, वो स्वीडिश औरत बड़ी हिली हुई थी। हुआ यूं कि उसने गलती से बगल वाले कूपे का दरवाज़ा खोल दिया था। मिस्टर रैचेट के कूपे का? हाँ, आपको तो पता ही है कि जब आप गलियारे से आएं और सारे दरवाजे बंद हों तो कितनी मुश्किल होती है। तो उसने गलती से मिस्टर रैचेट का दरवाज़ा खोल दिया था। इस बात से वो काफ़ी परेशान थी। वो हंसे थे और मेरे ख्याल में हो सकता है कि उन्होंने कोई अश्लील बात उससे कही हो। वो बेचारी बहुत ही घबराई हुई सी थी।
उसने मुझसे कहा, मुझसे गलती हुई, वो आदमी अच्छा नहीं है, बोलता है तुम्हारा उम्र बहुत ज़्यादा है। अच्छा, उसके बाद आपने मिस्टर रैचेट के कूपे से कोई आवाज़ सुनी? Poirot ने पूछा। सही तौर पर तो नहीं। सही तौर पर नहीं से आपका क्या मतलब है मैम? मेरा मतलब ये है कि वो खर्राटे लेते थे, बहुत ही भयंकर वाले। इससे पहले वाली रात को उन्होंने काफ़ी देर तक मुझे जगाए भी रखा था। अच्छा, अपने कूपे में किसी आदमी के होने की घटना के बाद आपने उनको खर्राटे लेते नहीं सुना था? अरे मिस्टर Poirot, कैसी बातें कर रहे हैं आप? उसके बाद मैं उनके खर्राटे कैसे सुनती? वो उस टाइम मर नहीं चुके थे क्या? ओ हाँ, सचमुच, Poirot ने कुछ अजीब से स्वर में कहा। वो कुछ चकराए हुए से दिखाई दिए। फिर उन्होंने पूछा, क्या आपको वो आर्मस्ट्रॉन्ग किडनैपिंग वाला केस याद है मिसेस हबर्ड? हाँ हाँ, बिल्कुल याद है। और ये भी याद है कि कैसे वो बदमाश जिसका उसमें हाथ था साफ निकल भागा था। काश वो मेरे हाथ आ जाता। वो निकल नहीं भागा था, वो मर चुका है, वही जो कल रात मारा गया। आपका मतलब है? और उत्तेजना में मिसेस हबर्ड अपनी कुर्सी से करीब करीब खड़ी हो गई। जी हाँ, मेरा यही मतलब है, रैचेट ही वो आदमी था। हाय रब्बा, जरा सोचिए तो, मुझे ये बात अपनी बेटी को लिख भेजनी चाहिए। मैंने कल रात आपको बताया नहीं था कि उस आदमी का कैसा शैतान जैसा चेहरा था, और मैं सही थी, देखा आपने? मेरी बेटी हमेशा कहती है, जब माँ को कोई खटका होता है तो आप शर्त लगाकर कह सकते हैं कि मेरी माँ सही ही होगी। क्या आर्मस्ट्रॉन्ग परिवार में से किसी से आपका परिचय था मिसेस हबर्ड? जी नहीं, वो एक छोटे से दायरे में ही मेलजोल रखते थे, लेकिन मैंने हमेशा सुना था कि मिसेस आर्मस्ट्रॉन्ग बड़ी ही प्यारी औरत थी और उनके पति तो उनकी पूजा करते थे। आपने हमारी बहुत मदद की है मिसेस हबर्ड। क्या मैं आपका पूरा नाम जान सकता हूँ? हाँ हाँ ज़रूर, मेरा पूरा नाम है कैरोलाइन मार्था हबर्ड। क्या आप यहाँ पर अपना पता भी लिख देंगी? मिसेस हबर्ड ने बिना रुके बोलते हुए वो भी कर दिया। मुझे तो यकीन नहीं हो रहा, जरा सोचिए, कसेटी और इस गाड़ी में। मुझे पहले ही उस आदमी के बारे में खुटका हो रहा था, है ना मिस्टर Poirot? जी हाँ बिल्कुल मैम। अच्छा ये बताइए ज़रा, क्या आपके पास कोई लाल रंग का ड्रेसिंग गाउन है? हे भगवान, ये कैसा अजीब सवाल है। जी नहीं, मेरे पास दो ड्रेसिंग गाउन है, एक गुलाबी है फलालैन का, जो जहाज में सफ़र करते हुए आरामदेह रहता है, और दूसरा जो मेरी बेटी ने मुझे गिफ्ट में दिया था, बैंगनी रंग का है, सिल्क का। लेकिन भगवान के लिए आप मेरे ड्रेसिंग गाउन के बारे में क्यों जानना चाहते हैं? दरअसल बात यह है मैम कि कल रात लाल किमोनो पहने हुए कोई आपके या मिस्टर रैचेट के कूपे में घुसा था।
मेरे कूपे में तो लाल ड्रेसिंग गाउन वाला कोई नहीं आया। तब वो औरत ज़रूर मिस्टर रैचेट के कूपे में गई होगी। मिसेस हबर्ड ने अपने होठ भींचे और गंभीर स्वर में बोली, इस बात से तो मुझे कोई हैरानी नहीं होने वाली थी। Poirot आगे को झुके। तो आपका मतलब है कि आपने बगल के कूपे में किसी औरत की आवाज़ सुनी थी? मुझे नहीं पता आपने ये अंदाज़ा कैसे लगाया मिस्टर Poirot, लेकिन सच ये है कि हाँ, मैंने सुनी थी। लेकिन जब मैंने अभी अभी आपसे पूछा कि आपको बगल के कूपे में कुछ सुनाई दिया था, तो आपने कहा कि आपको सिर्फ खर्राटों की आवाज़ सुनाई दी थी। हाँ, तो वो भी तो सच था। कुछ समय तक तो वो खर्राटे ही लेते रहे थे। और जहाँ तक उस दूसरे मामले की बात है, उसका जिक्र करना अच्छी बात नहीं है। जिस समय आपने उस औरत की आवाज़ सुनी उस टाइम क्या समय हुआ था? बता नहीं सकती। मैं एक मिनट को ही जगी थी और मैंने एक औरत को बात करते सुना और ये भी साफ था कि वो कहाँ थी, तो इसलिए बस मैंने यही सोचा, अच्छा ये इस टाइप का आदमी है, कमबख्त। और फिर मैं दोबारा सो गई। और मैं पक्के तौर पर कह सकती हूँ कि मैं इस तरह की बात ना तीन अजनबी लोगों के सामने कभी नहीं करती, अगर आपने इस तरह ज़बरदस्ती मुझसे पूछा ना होता तो। हाँ, क्या ये आपके कूपे में आदमी के होने की उस सनसनीखेज बात से पहले की बात है या उसके बाद की? अरे आप तो फिर से बुद्धुओं जैसी बातें कर रहे हैं। अगर वो आदमी मर चुका था तो फिर कोई औरत उससे कैसे बात कर सकती थी भला? माफ़ कीजिएगा मैम, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि आप मुझे काफ़ी बुद्धू समझ रही हैं। मेरा ऐसा मतलब नहीं था, लेकिन कोई भी आदमी कभी कभी थोड़ा बहुत तो चकरा ही सकता है ना। मुझे तो अब भी यकीन नहीं हो रहा कि वो आदमी वही राक्षस कसेटी था। मेरी बेटी क्या कहेगी जब वो ये सुनेगी तो। Poirot ने बड़ी ही दृढ़ता से उस भली महिला को अपने हैंडबैग की सारी चीज़ें वापस उसमें रखने में मदद की और फिर खुद खड़े होकर उनको दरवाजे तक छोड़ने गए। आखिरी पल में उन्होंने कहा, अरे ये आपका रुमाल गिर गया था मैम। मिसेस हबर्ड ने उस छोटे सूती रुमाल को देखा जो Poirot ने हाथ में आगे बढ़ा रखा था। ये मेरा नहीं है मिस्टर Poirot, मेरा रुमाल तो मेरे पास है। ओह माफ़ कीजिएगा, मुझे लगा कि ये आपका है क्योंकि उसके ऊपर एच कढ़ा हुआ है इसलिए। ये तो बहुत ही दिलचस्प है, लेकिन पक्के तौर पर ये मेरा रुमाल नहीं है। मेरे रुमालों के ऊपर सी एम एच लिखा होता है और वैसे भी वो थोड़े ढंग के रुमाल होते हैं। ये ऐसी नक्शेबाजी वाली पेरिस की महंगी चीज़ें नहीं। ऐसा रुमाल भला नाक पहुंचने के काम कैसे आएगा? तीनों पुरुषों में से किसी के पास इस बात का जवाब नहीं था और मिसेस हबर्ड विजयी भाव से वहां से चलती बनी। अध्याय पाँच। मौसी Bouc उस बटन को उलट पलट कर देख रहे थे जो मिसेस हबर्ड अपने पीछे छोड़ गई थी। उन्होंने कुछ उलझे हुए स्वर में कहा, ये कुछ समझ में नहीं आ रहा। क्या इस बटन का ये मतलब है कि पियरे मिशेल भी किसी न किसी तरह से इस मामले से जुड़ा हुआ है? Poirot ने कुछ सोचते हुए कहा, ये बटन कई संभावनाएं खोल रहा है। हमने जो गवाही सुनी है उसके ऊपर चर्चा करने से पहले आइए उस स्वीडिश औरत से बात कर लेते हैं।
उन्होंने अपने सामने रखे पासपोर्ट्स के अंबार में से उसका पासपोर्ट निकाला। आहा, ये रहा। ग्रेटा ऑयसन, उम्र उनचास बरस। मौसी बॉक ने रेस्टोरेंट के सेवक को हिदायत दी और थोड़ी देर बाद ही वो औरत वहाँ मौजूद थी। पूछने पर पता चला कि वो फ्रेंच भाषा समझ और बोल सकती थी, इसलिए बातचीत उसी भाषा में हुई। Poirot ने पहले सामान्य सवाल पूछे, जैसे उसका नाम, उम्र और पता। फिर उन्होंने उसके पेशे के बारे में पूछा। वो Istanbul के पास एक मिशनरी स्कूल में मेट्रन थी, एक ट्रेंड नर्स। ये तो आपको पता ही होगा मैम कि कल रात क्या हुआ है। जी हाँ, ज़ाहिर है, बहुत ही भयानक था वो। और उस अमेरिकन औरत ने मुझे बताया कि हत्यारा असल में उनके कूपे में था। हमने सुना है मैम कि कत्ल किए गए आदमी को ज़िंदा देखने वालों में आप आखिरी थीं। पता नहीं, हो सकता है शायद। असल में मैंने गलती से उसके कूपे का दरवाज़ा खोल दिया था। बाद में मुझे उसके लिए बहुत शर्मिंदगी हुई। वो बड़ी ही अटपटी भूल थी। क्या आपको उस वक्त वो आदमी नज़र आया था? जी हाँ, वो एक किताब पढ़ रहा था। मैंने जल्दी से सॉरी कहा और पीछे हट गई। क्या उसने आपसे कुछ कहा था? उसने हंसकर कुछ शब्द कहे थे। मैं पूरी तरह से समझ नहीं पाई। और उसके बाद आपने क्या किया? मैं मिसेस हबर्ड के पास गई और मैंने उनसे एस्प्रिन मांगी और उन्होंने मुझे दे दी। क्या उन्होंने आपसे ये पूछा था कि उनके और मिस्टर रैचेट के कमरे के बीच आने जाने वाला दरवाज़ा बंद था या खुला? जी हाँ, पूछा था। और क्या वो दरवाज़ा बंद था? जी हाँ। अच्छा, फिर क्या हुआ? फिर मैं अपने कूपे में गई, मैंने एस्प्रिन खाई और लेट गई। ये सब कितने बजे की बात है? उस वक्त ग्यारह बजने में पाँच मिनट बाकी थे, क्योंकि अपनी घड़ी को चाबी देने से पहले मैंने समय देखा था। क्या आपको जल्दी ही नींद आ गई? बहुत जल्दी तो नहीं। मेरा दर्द पहले से ठीक हो गया था, लेकिन कुछ देर तक मैं जागी हुई लेटी रही। क्या आपको नींद आने से पहले गाड़ी रुक चुकी थी? जी, मेरे ख्याल से नहीं। जहाँ तक मेरा ख्याल है, हम ठीक उसी समय किसी स्टेशन पर रुके थे जब मेरी आँखें बस झपकने को ही थीं। वो विनकोवकी स्टेशन रहा होगा। अच्छा, ये बताइए, आपका कूपे ये वाला है? नक्शे की तरफ इशारा करते हुए Poirot ने पूछा। जी हाँ, यही है। आपके पास ऊपर वाली बर्थ है या नीचे की? नीचे की, नंबर दस। और आपका कोई साथी भी था? जी हाँ, एक जवान अंग्रेज़ औरत है, बहुत ही अच्छी है, बड़ी मिलनसार। वो बगदाद से आ रही है। गाड़ी के विनकोवकी से चलने के बाद क्या वो कूपे से बाहर गई थी? जी नहीं, मुझे पक्का यकीन है वो नहीं गई। लेकिन अगर आप सो चुकी थीं तो इतने पक्के तौर पर कैसे कह सकती हैं? असल में मेरी नींद बहुत कच्ची है। मैं हल्की सी आवाज़ पर भी जाग जाती हूँ। मुझे पूरा यकीन है कि अगर वो औरत ऊपर वाली बर्थ से नीचे उतरी होती तो मैं ज़रूर जाग गई होती। क्या आप खुद कूपे के बाहर गई थीं? जी, आज सुबह तक तो नहीं। क्या आपके पास लाल रंग का किमोनो है?
नहीं तो मेरे पास तो एक ऊनी ड्रेसिंग गाउन है, जैगर के कपड़े का, हल्का बैंगनी लबादा जैसा पूरब में बिकता है। ठीक है, आप ये सफ़र क्यों कर रही हैं? क्या छुट्टियाँ मनाने के लिए? जी हाँ, मैं छुट्टियों में घर जा रही हूँ, लेकिन उससे पहले मैं लॉसान जा रही हूँ, अपनी एक बहन के साथ कुछ दिन रहने के लिए। क्या आप इतनी मेहरबानी करेंगी कि अपनी बहन का नाम और पता लिखकर मुझे दे देंगी? जी हाँ, ज़रूर। उसने वो कागज़ और पेंसिल लिया जो Poirot ने उसे दिया था और उसके ऊपर नाम और पता लिख दिया। क्या आप कभी अमेरिका में रही हैं मैम? जी नहीं, एक बार बस जाते जाते रह गई थी। मुझे एक अपाहिज महिला के साथ जाना था, लेकिन आखिरी वक्त में वो प्रोग्राम कैंसिल हो गया। मुझे उस बात का बड़ा अफसोस हुआ था। अमेरिकी काफ़ी अच्छे लोग होते हैं। वो स्कूल और हॉस्पिटल बनाने के लिए काफ़ी पैसा देते हैं। बड़े ही प्रैक्टिकल होते हैं। क्या आपको आर्मस्ट्रॉन्ग अपहरण केस के बारे में कुछ सुनने की याद है? नहीं तो? वो क्या है? Poirot ने समझाकर उसे बताया। ग्रेटा ओयसन गुस्से में आ गई। उसकी भावनाओं में आए ज्वार के साथ उसका पीला जूड़ा भी थरथराने लगा। इस दुनिया में ऐसे बुरे लोग भी हैं। बेचारी वो माँ, मेरे दिल में उसके लिए कितना दर्द उठ रहा है। उसके सौम्य चेहरे पर लाली थी और आंखों में आंसू छलक आए थे। इसके बाद Poirot ने उसे वापस जाने को कहा। वो खुद एक कागज पर कुछ लिखने में व्यस्त हो गए। ये क्या लिख रहे हो दोस्त? मौसिए Bouc ने पूछा। देखो दोस्त, मेरी आदत है पूरे सिस्टमैटिक तरीके से काम करना। मैं समय के हिसाब से घटनाओं की एक लिस्ट बना रहा हूँ। कुछ देर बाद लिखना खत्म करके उन्होंने वो कागज़ मौसिए Bouc की तरफ बढ़ा दिया। उस पर यह सब लिखा था। नौ बजकर पंद्रह मिनट पर गाड़ी बेलग्रेड से रवाना होती है। लगभग नौ बजकर चालीस मिनट पर निजी सेवक नींद की दवा रैचेट के पास रखकर उसे छोड़ आता है। लगभग दस बजे मैक्वीन रैचेट के पास से आता है। लगभग दस चालीस पर ग्रेटा ओयसन रैचेट को देखती है, आखिरी बार जिंदा। उस वक्त वो जागा हुआ किताब पढ़ रहा था। बारह बज के दस मिनट पर ट्रेन विनकोवकी से चलती है और ये लेट है। बारह तीस पर गाड़ी बर्फ के तूफान में फंस जाती है। बारह सैंतीस पर रैचेट की घंटी बजती है। कंडक्टर जाता है। रैचेट कहता है, माफ़ करना, गलती हो गई। लगभग एक सत्रह पर मिसेज हबर्ड सोचती है कि कोई आदमी उसके कूपे में है। वो कंडक्टर को बुलाने के लिए घंटी बजाती है। मौसी Bouc ने यह सब पढ़कर सिर हिलाया। ये तो काफ़ी साफ है, उन्होंने कहा। इसमें ऐसी कोई बात नहीं जो आपको जरा भी अजीब लगती हो? Poirot ने पूछा। नहीं तो, ये तो सब काफ़ी साफ और ठीक मालूम पड़ता है। इसको देखकर लगता है कि जुर्म एक पंद्रह पर हुआ। घड़ी का सबूत भी हमें यही बता रहा है और मिसेज हबर्ड की कहानी भी इससे मेल खाती है। मुझे तो लग रहा है मेरे दोस्त कि ये वही लंबा तड़ंगा इटालियन आदमी है। वो अमेरिका का रहने वाला है, शिकागो का। और याद रखो, इटालियन लोगों का हथियार चाकू ही होता है।
और वो एक बार नहीं, अपने शिकार पर कई कई वार करते हैं। तो मुझे लगता है कि वो और ये रैचेट अपहरण के इस कांड में साथ साथ होंगे। कसेटी इटालियन नाम है। किसी न किसी सूरत में रैचेट ने इसके साथ धोखा किया होगा। अब इटालियन ने उसको ढूंढ निकाला, पहले चेतावनी भरे पत्र भेजे और फिर आखिर में बेरहमी से अपना बदला ले लिया। सब कुछ एकदम साफ दिख रहा है। Poirot ने अपना सिर हिलाया और बोले, मुझे नहीं लगता कि ये मामला इतना सीधा और सरल है, लेकिन मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कि यही सच है। मौसी Bouc ने अपनी धारणा पर और भी मुग्ध होते हुए कहा, अच्छा, और उस निजी सेवक का क्या होगा जिसके दांत में दर्द था और जिसने कसम खाकर कहा है कि इटालियन आदमी कभी अपने कूपे से बाहर नहीं गया? हाँ, ये बात थोड़ी दिक्कत वाली है, लेकिन इसका भी कोई ना कोई समाधान निकल ही आएगा। Poirot ने फिर से अपना सिर हिलाया। नहीं मेरे दोस्त, ये मामला उतना सीधा और सरल नहीं है जितना आप इसे समझ रहे हैं। इससे आगे की कहानी के लिए सुने मर्डर on the Orient Express का भाग तीन।